Hello everyone, this is Giriraj Yadav. तो इस वीडियो में अपन सोल्व करेंगे exercise four point five complete solve करेंगे, ठीक है। सभी क्वेश्चन देखना, जो समझ में नहीं आए वो दो बार देख लेना, बस हो जाएगा काम, ठीक है। चलो तो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है find adjoint of each of the matrices, ठीक है। ये दो मैट्रिक्स गिवन है, क्वेश्चन नंबर वन और टू है, उन दोनों में अपने को Adjoint निकालना है, ओनली Adjoint, ठीक है। तो देखो, मान लो कि ये जो गिवन मैट्रिक्स है तुम्हारा ए है और तुमको Adjoint ऑफ ए निकालना है। देखो टू बाई टू ऑर्डर का जो मैट्रिक्स होता है, अगर उसका Adjoint निकालना है तो बिल्कुल सिंपल सा रूल है। क्या रूल है सिंपल सा, कि जो डायगोनल एलिमेंट है वो तो क्या हो जाएंगे इंटरचेंज, और जो नॉन डायगोनल एलिमेंट है उनका क्या चेंज हो जाएगा, साइन चेंज हो जाएगा, ठीक है। बस तो कर दो, शर्माने की क्या बात है इसमें। तो ये दोनों तो इंटरचेंज कर दो, तो फोर यहाँ आ जाएगा, वन यहाँ पे आ जाएगा, और इन दोनों का साइन चेंज कर दो, माइनस टू और माइनस थ्री। ये हो गया तुम्हारा फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। अपने को Adjoint ऑफ ए निकालना था, Adjoint ऑफ ए निकालना तो अपन ने इन दोनों को तो इंटरचेंज कर दिया, इन दोनों का साइन चेंज कर दिया, ठीक है, हो गया। अब बात आती है इसकी सेकंड वाले क्वेश्चन की, ठीक है। इसका अपने को डिटर्मिनेंट निकालना है, सॉरी Adjoint ऑफ ए निकालना है, ठीक है। तो एक्चुअल में Adjoint ऑफ ए होता क्या है, क्या होता है adjoint of A? Cofactor matrix का ट्रांसपोज। तो अपने को पहले कोफैक्टर मैट्रिक्स निकालना पड़ेगा। कोफैक्टर मैट्रिक्स के लिए सभी कोफैक्टर निकालने पड़ेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ निकाल देता हूँ, जैसे ए वन वन की बात करें तो first row first element, first row और फर्स्ट कॉलम का एलिमेंट, मतलब ये ए वन वन के लिए क्या क्या करेंगे, इनको छुपा लेंगे फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम को, तो इसका क्या आएगा, थ्री थ्री जा nine minus zero, nine minus zero क्या होता है, नाइन। अच्छा, एक बात और ध्यान रखनी पड़ेगी अपने को, साइन किस किस का चेंज करना है। तो बताया हुआ है कि जब अपन को फैक्टर निकालते हैं ए आई जे, तो उसमें क्या फॉर्मूला बनता है, माइनस वन की power I plus j M one one. ये जो अपन छुपाते हैं इससे अपने निकलते हैं माइनर, ठीक है। माइनर को इससे मल्टीप्लाई करना पड़ता है, माइनस वन की पावर आई प्लस जे। तो जब आई प्लस जे की वैल्यू अपनी ओड होगी तो उस टाइम अपने को साइन चेंज करना पड़ेगा, यहाँ माइनस आएगा, ठीक है। तो कहाँ कहाँ पे होगी, जैसे ए वन टू की बात करें तो वन टू थ्री होता है, टू वन की बात करें, टू थ्री की बात करें और थ्री टू की बात करें, इन सब में ओड आ रहा है आई प्लस जे, ठीक है। तो यहाँ पे साइन चेंज होगा, ठीक है। ए वन वन अपना नाइन आ गया। ए वन टू की बात करें तो फर्स्ट रो सेकंड कॉलम हटा दो, क्या आया, टू थ्री जा सिक्स, और ये माइनस टेन आएगा, प्लस का हो जाएगा, ठीक है। तो ये चलो बता देता हूँ, टू थ्री जा सिक्स आया, माइनस का साइन, और ये आया माइनस टेन, ठीक है। तो सिक्स प्लस टेन कितना आया, सिक्सटीन, लेकिन साइन चेंज करना पड़ेगा, क्यों, वन टू ये वाला एलिमेंट है, ठीक है। चलो फिर आगे बात करते हैं ए वन थ्री की। तो फर्स्ट रो थर्ड कॉलम को हटा दो, तो ये बचा, पहले इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे जीरो और माइनस का साइन, और ये माइनस सिक्स आ रहा है तो प्लस का सिक्स आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद इसका निकालते हैं second row first second row first column, ठीक है। तो ये दोनों मल्टीप्लाई होंगे माइनस, ये दोनों मल्टीप्लाई होंगे, ये दोनों मल्टीप्लाई माइनस थ्री, ये तो जीरो हो ही जाएगा, ठीक है। तो अपन बात करते हैं ए टू वन, अपना माइनस थ्री आ रहा है लेकिन साइन चेंज करना है तो प्लस थ्री हो जाएगा, ठीक है। फिर अपन ए टू टू की बात करते हैं, तो ए टू इसको छुपा लो, इसको छुपा लो, क्या आएगा थ्री माइनस का साइन और फिर माइनस फोर, है ना, थ्री माइनस माइनस फोर आएगा, तो ये क्या बनेगा थ्री प्लस फोर, जो कि होता है अपना सेवन। साइन चेंज करने की कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। आगे देखते हैं फिर इसका निकालते हैं, तो छुपा लिया, इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस इन दोनों प्रोडक्ट, इन दोनों प्रोडक्ट जीरो आया, ठीक है। तो जीरो माइनस और इन दोनों का क्या आ रहा है टू, तो क्या आया माइनस का टू। ए टू थ्री अपना माइनस टू आ रहा है एक्चुअल में, लेकिन साइन चेंज करना पड़ेगा तो प्लस का टू हो जाएगा, ठीक है। फिर बात करते हैं अपन ए थ्री वन की, इसकी, ठीक है। तो थर्ड रो फर्स्ट कॉलम को हटा दो, क्या आया माइनस फाइव, है ना, क्या आया माइनस सॉरी हाँ माइनस फाइव माइनस का साइन और सिक्स, ठीक है। तो माइनस इलेवन, साइन चेंज करने की जरूरत नहीं है इसमें भी। फिर अपन बात करते हैं ए थ्री टू की, है ना, थर्ड रो और सेकंड कॉलम हटा दो, इन दोनों का प्रोडक्ट फाइव माइनस इन दोनों का प्रोडक्ट फोर which is one, लेकिन यहाँ पे क्या करना पड़ेगा साइन चेंज, ठीक है। फिर इसकी बात करते हैं, तो third row third column means A three three हटा दो, इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस इन दोनों का प्रोडक्ट, तो क्या आया फाइव। यहाँ पे अपने को साइन चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इतना काम अपना हो चुका है। अपने को क्या निकालना है adjoint of A. Adjoint of A क्या होता है, कोफैक्टर मैट्रिक्स का ट्रांसपोज। तो मैं कोफैक्टर मैट्रिक्स लिख देता हूँ, ठीक है। ए वन वन कितना नाइन माइनस सिक्सटीन और six, three seven two minus eleven minus one five. इसका कर देता हूँ मैं ट्रांसपोज, तो ट्रांसपोज कर दो, नाइन माइनस सिक्सटीन यहाँ आ जाएगा, सिक्स यहाँ आ जाएगा, ठीक है, थ्री सेवन टू और minus eleven minus one five. तो ये आ गया अपना Adjoint ऑफ ए। ओके, हाँ, तो क्वेश्चन नंबर थ्री सोल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है, वेरीफाई करना है A into adjoint of A which is equal to adjoint of A into A is equal to determinant of A into I. ठीक है, अपने को मैट्रिक्स ए गिवन है, तो अपने को क्या निकालना पड़ेगा, Adjoint ऑफ ए तो निकालना ही पड़ेगा। ठीक है, तो मैंने निकाला Adjoint ऑफ ए। तो Adjoint ऑफ ए कैसे निकालते हैं, डायगोनल एलिमेंट के डायगोनल एलिमेंट को तो इंटरचेंज कर देते हैं और नॉन डायगोनल को साइन चेंज कर देते हैं। ठीक है, अगर टू बाई टू का अपने को Adjoint निकालना है तो क्या करेंगे, माइनस सिक्स ऊपर आ गया, टू नीचे आ गया। ठीक है, इंटरचेंज कर दिया, इन दोनों को साइन चेंज करो, माइनस थ्री और ये हो गया प्लस का फोर, Adjoint ऑफ ए आ गया। अब अपने क्या करना है, A into adjoint of A, चलो तो मल्टीप्लाई करना है अपने को A into adjoint of A. चलो वैल्यू रखो, ए की वैल्यू ये है two three minus four minus six और Adjoint ऑफ ए की वैल्यू ये है minus six minus three four two. ठीक है, चलो तो सोल्व कर लेते हैं। तो ये row first row first column से मल्टीप्लाई होगी। ठीक है, तो कर दो मल्टीप्लाई, तो टू को माइनस सिक्स से किया तो माइनस ट्वेल्व, थ्री को फोर से किया तो प्लस ट्वेल्व। ठीक है, अच्छा फिर सेकंड कॉलम से करना पड़ेगा, तो मतलब ये रो सेकंड कॉलम से, ठीक है, फर्स्ट रो, तो ये कितना आया माइनस सिक्स और ये कितना आएगा सिक्स प्लस का। ठीक है, चलो आगे फिर माइनस फिर, फिर ये सेकंड रो को फर्स्ट कॉलम से करेंगे तो प्लस ट्वेंटी फोर और minus twenty four, plus twenty four minus twenty four, फिर ये आया तुम्हारा प्लस ट्वेल्व और ये minus twelve, plus twelve minus twelve. ठीक है, चलो तो फिर आगे क्या बनेगा, ये ये देखो जीरो बन गया, जीरो जीरो जीरो, चारों क्या बन गए, जीरो बन गए। ठीक है, अच्छा अब आगे देखते हैं फिर क्या करना पड़ेगा अपने को। फिर अपने को adjoint of A into A निकाल लेते हैं। ठीक है, Adjoint ऑफ ए को ए से मल्टीप्लाई करते हैं अब उल्टा। ठीक है, तो Adjoint ऑफ ए की वैल्यू ये है minus six minus three four two into A की वैल्यू ये रही two three minus four minus six. ठीक है, चलो कर देते हैं। तो फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम से होगा, तो माइनस ट्वेल्व और plus twelve, minus twelve plus twelve. First row second column, तो माइनस एटीन और plus eighteen, minus eighteen plus eighteen. फिर second row first column, four two जा एट और ये माइनस का एट आएगा। ठीक है, फिर second row second column, four three जा ट्वेल्व और ये माइनस का ट्वेल्व।
ओके, चलो तो लिख दो, क्या आया, जीरो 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 जीरो, ठीक है। अच्छा, अपन ने इसकी वैल्यू निकाल ली, इसकी वैल्यू निकाल ली, इसकी वैल्यू और निकाल लेते हैं। तो इससे पहले अपन डिटर्मिनेंट ए निकाल लेते हैं। डिटर्मिनेंट ए, ये अपना ए गिवन है, डिटर्मिनेंट ए क्या आएगा, इन दोनों का मल्टीप्लाई करो, कितना आया माइनस ट्वेल्व, और माइनस का साइन लगा के इन दोनों का मल्टीप्लाई कितना, माइनस ट्वेल्व, तो ये माइनस ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व वो बना अपना जीरो, ठीक है। चलो तो फिर वो क्या है, determinant of A into I, determinant A की वैल्यू आ रही है जीरो, आई होता है अपना वन जीरो जीरो वन, तो जीरो से मल्टीप्लाई करोगे तो ये जीरो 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 ही हो जाएंगे सारे एलिमेंट। तो देखो ध्यान से, ये वाले A into adjoint of A की वैल्यू ये आई, adjoint of A into A की वैल्यू ये आई, determinant of A into I की वैल्यू ये आई, तीनों वैल्यू इक्वल है। तो अपन क्या बोल सकते हैं कि this is equal to this equal to this, ठीक है। तो क्या बोलेंगे, A into adjoint of A is equal to adjoint of A into A which is equal to determinant of A into I। ये अपना वेरीफाई हो चुका है, हैंस वेरीफाइड। ओके, तो क्वेश्चन नंबर फोर सोल्व करते हैं। सेम है क्वेश्चन नंबर थ्री के जैसा, बस यहाँ पे जो अपना मैट्रिक्स दे रखा है वो थ्री बाई थ्री ऑर्डर का है, ठीक है। सेम प्रोसेस अप्लाई होगा। पहले अपने को क्या निकालना पड़ेगा, Adjoint ऑफ ए, ठीक है, Adjoint ऑफ ए निकालना पड़ेगा। देखो पिछले क्वेश्चन की तरह मैं थोड़ा डिटेल में नहीं लिखूंगा, लिखने का तुम देख लेना कैसे लिखना है, ठीक है। पिछली वाली वीडियो पिछली वाली वीडियो नहीं, ये सेकंड क्वेश्चन जो किया, सॉरी थर्ड क्वेश्चन जो किया वो देख लेना कैसे किया, ठीक है। अपन ए वन वो लिख देते थे, अब मैं डायरेक्ट लिखूंगा, ठीक है। कोफैक्टर मैट्रिक्स लिखूंगा यहाँ पे डायरेक्ट, उसका ट्रांसपोज कर दूंगा, बाद में वो अपना आ जाएगा Adjoint ऑफ ए, ठीक है। चलो तो फिर सोल्व करते हैं। तो पहले देखो इसका वन का वन का अपन निकालते हैं कोफैक्टर, तो क्या होगा, जीरो माइनस जीरो, जीरो ही आया ये, तो ध्यान रखना साइन चेंज कहाँ कहाँ पे करना है, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे, ठीक है। चलो तो अब इसका डिटर्मिनेंट निकालते हैं, सॉरी कोफैक्टर निकालते हैं। तो ये ढक लिया अपन ने फर्स्ट रो सेकंड कॉलम को, तो क्या बचा थ्री थ्री ज़ा नाइन, और ये कितना हो जाएगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन आया, माइनस का साइन और इन दोनों प्रोडक्ट माइनस टू, तो ये नाइन प्लस टू बन जाएगा which is eleven, लेकिन साइन चेंज करना है फिर, ठीक है।
चलो तो फिर निकालते हैं फर्स्ट रो थर्ड कॉलम, ये वाला, तो zero minus zero which is zero, ठीक है। फिर सेकंड रो फर्स्ट कॉलम हटा दो तो ये बचेंगे माइनस थ्री माइनस ज़ीरो, तो माइनस थ्री बेसिकली, ठीक है। लेकिन साइन चेंज होगा तो प्लस का थ्री हो जाएगा, ठीक है। फिर इसका निकालते हैं तो हटा दो, क्या बचेंगे ये कॉर्नर वाले three minus two which is one, इसको हटा दो, क्या बचा ज़ीरो माइनस का साइन, इन दोनों प्रोडक्ट माइनस वन, तो क्या आया zero plus one which is one, लेकिन साइन चेंज करना है, ठीक है। उसके बाद इस वन का तो टू आया, माइनस जीरो मीन्स टू ही आ गया, ठीक है, साइन चेंज तो करना नहीं है यहाँ पे। फिर इसका देखो तो ये क्या माइनस टू और माइनस का साइन और थ्री टू जा सिक्स, तो माइनस एट आया, वो हो जाएगा अपना प्लस का एट, क्योंकि अपने को साइन भी चेंज करना है। इसको हटा दो तो क्या आया जीरो माइनस का साइन और इनका प्रोडक्ट माइनस थ्री, तो क्या आया प्लस का थ्री। तो ये अपना आ गया कोफैक्टर मैट्रिक्स। इसका मैंने ट्रांसपोज लिख रखा है, ट्रांसपोज कर देंगे अपना आ जाएगा Adjoint ऑफ ए, ठीक है। चलो तो कर देते हैं फिर ट्रांसपोज। हम्म चलो तो ट्रांसपोज करो तो जीरो माइनस इलेवन जीरो इधर आ जाएंगे, थ्री वन माइनस वन इधर आ जाएंगे और टू एट थ्री इधर आ जाएंगे। आ गया अपना Adjoint ऑफ ए। अब अपने क्या करना है, वही same process, A into adjoint of A करना है, तो A into adjoint of A, A की वैल्यू रखो क्या है one minus one two, three zero minus two, one zero three. इसको इंटू करना है Adjoint ऑफ ए से, जो कि अपना ये है zero three two minus eleven one eight zero minus one three. चलो मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम से होगा, तो ये जीरो बना, ये प्लस इलेवन, ये जीरो, ठीक है। तो फर्स्ट रो सेकंड कॉलम, तो three minus one minus two, three minus one minus two, ठीक है। फिर कर तो फर्स्ट रो थर्ड कॉलम, ठीक है, two minus eight plus six, two minus eight plus six, ठीक है। अच्छा, अब सेकंड रो को तीनों कॉलम से करेंगे, तो फर्स्ट कॉलम से करेंगे तो ये जीरो बना, ये जीरो और ये जीरो, तो क्या आया zero plus zero plus zero, ठीक है। फिर सेकंड कॉलम से करेंगे तो क्या आएगा थ्री थ्री जा nine plus zero plus two, nine plus zero plus two, ठीक है। फिर थर्ड कॉलम से करेंगे थ्री टू जा six plus zero minus six, six plus zero minus six, ठीक है। तो थर्ड रो को अब तीनों कॉलम से करेंगे तो zero zero and zero, zero plus zero plus zero, ठीक है। तो ये क्या आएगा, थ्री जीरो माइनस थ्री, ठीक है, three plus zero minus three. इसके बाद लास्ट कॉलम से करेंगे तो टू जीरो और नाइन, ठीक है, तो two plus zero plus nine, ठीक है। अब देखो थोड़ी प्रॉब्लम है स्पेस की, तो मैं यहीं पे लिख रहा हूँ, ठीक है। Zero plus eleven plus zero क्या होगा, इलेवन, ठीक है। ये देखो थ्री माइनस थ्री बन जाएगा, ये हो गया जीरो, ये अपना सिक्स टू एट प्लस का माइनस का भी एट है, जीरो, ये तो जीरो है ही, ये नाइन टू कितना इलेवन, ये कितना हो गया जीरो, ये जीरो, और ये थ्री माइनस थ्री जीरो, और ये नाइन टू कितना आ गया इलेवन, ठीक है। तो ये अपनी वैल्यू आ गई A into adjoint of A की। चलो फिर आगे देखते हैं, adjoint of A into A करते हैं उल्टा, ठीक है। तो लिख दो Adjoint ऑफ ए क्या है, जीरो थ्री टू, ठीक है। इसके बाद माइनस इलेवन वन एट, ठीक है। इसके बाद कितना आएगा, zero minus one three, into में करना है ए, ठीक है। ए कितना अपना ये रहा, one minus one two, three zero minus two, one zero three. चलो भाई कर दो मल्टीप्लाई, है ना। चलो रो, तो फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, तो ये आया zero nine two, zero plus nine plus two. Second column से करो जीरो जीरो जीरो, तो zero plus zero plus zero, ठीक है। थर्ड कॉलम से करो तो zero minus six plus six, zero minus six plus six, ठीक है। ओके, फिर दिख रहा है क्या पूरा? हाँ अभी तक तो दिख रहा है, ठीक है। तो सेकंड रो को फर्स्ट कॉलम से करेंगे तो minus eleven plus three plus eight, minus eleven plus three plus eight, ठीक है। तो सेकंड कॉलम से करो तो इलेवन जीरो और जीरो, ठीक है, eleven plus zero plus zero. इसके बाद थर्ड कॉलम से करते हैं तो माइनस इलेवन टू से होता है minus twenty two minus two और plus twenty four, minus twenty two और क्या क्या आया था minus twenty two और minus two plus twenty four, minus two plus twenty four. फिर करते हैं अपन थर्ड रो को तीनों कॉलम से, ठीक है। तो थर्ड रो को करेंगे तो zero minus three plus three, zero minus three plus three, ठीक है। इसको करो जीरो जीरो जीरो, ठीक है, zero plus zero plus zero. Third से करेंगे तो ये जीरो बना, प्लस टू प्लस नाइन, तो zero plus two plus nine. चलो सोल्व कर देते हैं, यहीं पे कर देता हूँ ना। नाइन टू कितना इलेवन, ये कितना तीनों जीरो है, ये minus six plus six zero, ये देखो प्लस इलेवन माइनस इलेवन बन जाएगा, ये भी बन गया जीरो, ये कितना इलेवन, ठीक है। ये देखो minus twenty two minus two minus twenty four और प्लस का ट्वेंटी फोर क्या बनेगा जीरो, ये minus three plus three zero, ये जीरो तो है ही तीनों ही, ठीक है, और नाइन प्लस टू इलेवन, ठीक है। अब लास्ट चीज निकालनी है अपने को, यहाँ डिटर्मिनेंट ऑफ ए और की जरूरत और पड़ेगी यहाँ इसके लिए, ठीक है। तो चलो डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकाल लेते हैं, ठीक है। तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए कैसे निकालेंगे, देखो इस कॉलम के थ्रू कर देते हैं एक्सपेंड, तो माइनस वन, ये सॉरी साइन चेंज होगा इसका, तो प्लस वन आएगा, ठीक है, इंटू इसको हटा दो, क्या बचा थ्री थ्री जा nine plus two, nine plus two which is eleven, ठीक है। तो डिटर्मिनेंट ए की वैल्यू क्या आएगी इलेवन। ओके चलो तो अब निकाल लेते हैं determinant of A into I. चलो तो third determinant of A into I, determinant A की वैल्यू अपनी क्या निकाली इलेवन, और आई क्या होता है अपना one zero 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 one zero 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 one, ये है अपना आई, ठीक है। इलेवन को अंदर मल्टीप्लाई करो तो क्या आएगा, ये अपना Adjoint ऑफ ए है, ठीक है। तो ये बना eleven zero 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 eleven zero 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 eleven. Okay चलो अब देखो ध्यान से अपन ने किया क्या है, डिटर्मिनेंट ए दे रखा, सॉरी मैट्रिक्स ए दे रखा था, उसका अपन ने क्या निकाल लिया कोफैक्टर मैट्रिक्स, उसका ट्रांसपोज कर दिया तो Adjoint ऑफ ए आ गया। A into adjoint of A किया तो अपना आंसर ये आया, adjoint of A into A किया तो अपना आंसर ये आया, और डिटर्मिनेंट ए इंटू आई किया तो अपना आंसर ये आया। तीनों कंडीशन में अपने आंसर क्या आए, सेम आए। तो अपन क्या बोल सकते हैं कि A into adjoint of A is equal to adjoint of A into A is equal to determinant of A into I. यही स्टेटमेंट दोबारा लिख देना और लिख देना नीचे हैंस वेरीफाइड। तो ये क्वेश्चन नंबर फोर कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
Question number five solve करते हैं। तो find the inverse of each of the matrices if it exist. ठीक है, मैट्रिक्स जो दे रखा है उसका इनवर्स निकालना है अगर एग्जिस्ट करता है तो। ठीक है, ये अपना जो मैट्रिक्स दे रखा है वो है अपना ए, मान लेते हैं इसको। ठीक है, अच्छा, कोई भी मैट्रिक्स का इनवर्स एग्जिस्ट करता है कब, अगर जो वो है ए है वो कैसा है, नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है। Non singular means determinant of A is not equal to zero, तब तो उसका इनवर्स निकाल सकते हैं, अदरवाइज उसका इनवर्स पॉसिबल नहीं है। ठीक है, तो चलो निकालते हैं फिर। पहले अपन डिटर्मिनेंट ऑफ ए ही निकाल लेते हैं। ठीक है, कितने कितना आएगा, थ्री टू ज़ा सिक्स, माइनस का साइन और माइनस एट, तो कितना आएगा six plus eight which is equal to fourteen. Okay, तो not equal to zero है, नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है, तो इसका मतलब इसका इनवर्स निकाल सकते हैं। ठीक है, अब इनवर्स निकालते कैसे हैं, इनवर्स का डायरेक्ट सीधा सा फॉर्मूला है कि किसी भी मैट्रिक्स का इनवर्स निकालना है तो फॉर्मूला है one upon determinant of A into adjoint of A. ठीक है, तो अपने को Adjoint ऑफ ए निकालना पड़ेगा। ठीक है, तो टू बाई टू का Adjoint निकालना बता ही रखा है, बिल्कुल ईजी है। बस अपने को क्या करना पड़ता है, डायगोनल को तो इंटरचेंज कर देते हैं, ठीक है, और इन दोनों का साइन चेंज कर देते हैं। ये माइनस फोर हो गया, टू, ये हो गया टू। ठीक है, चलो तो अब A inverse which is equal to one upon determinant of A into adjoint of A, value रख दो, वन अपॉन डिटर्मिनेंट ए की वैल्यू क्या है फोर्टीन, और Adjoint ए कितना है three two minus four two. ठीक है, ज़्यादा करो तो फोर्टीन को अंदर डिवाइड में भेज सकते हैं। ठीक है, ओके, चलो तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, सिक्स क्वेश्चन करते हैं सोल्व। ठीक है, सेम क्वेश्चन है, मैट्रिक्स दे रखा है उसको ए मान लेते हैं। सबसे पहले अपन निकालते हैं डिटर्मिनेंट ऑफ ए कि ये जीरो तो नहीं है। ठीक है, चलो तो मल्टीप्लाई कर देंगे तो माइनस टू आएगा, फिर माइनस करते हैं इन दोनों का मल्टीप्लाई माइनस फिफ्टीन, तो ये आया minus two plus fifteen which is equal to thirteen. तो not equal to zero है, मीन्स ये नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है। नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है तो इसका इनवर्स निकाल सकते हैं। इनवर्स निकालने के लिए अपने को Adjoint ऑफ ए निकालना पड़ेगा, तो ये तो टू बाई टू का है, Adjoint निकालना बिल्कुल ईजी है। डायगोनल मैट्रिक्स, डायगोनल एलिमेंट्स को इंटरचेंज कर देंगे और नॉन डायगोनल का साइन चेंज कर देंगे, माइनस फाइव और ये हो गया प्लस का थ्री। ठीक है, तो ए इनवर्स का फॉर्मूला क्या होता है, A inverse is equal to one upon determinant of A into adjoint of A. चलो वैल्यू रख दो, वन अपॉन डिटर्मिनेंट ए की वैल्यू क्या है थर्टीन, And adjoint of A है अपना two minus five three minus one. Thirteen को अंदर डिवाइड भी कर सकते हैं, तो ये आ जाएगा two by thirteen minus five by thirteen three by thirteen minus one by thirteen. ये हो गया अपना answer. Okay, question number seven solve करते हैं। ये अपने को मैट्रिक्स गिवन है, ए मान लेते हैं इसको, ठीक है। तो सबसे पहले डिटर्मिनेंट ए निकाल लेते हैं, ठीक है, कि कहीं ये जीरो तो नहीं है, मतलब ये जो गिवन मैट्रिक्स है ये सिंगुलर तो नहीं है। सिंगुलर होगा तो अपन इसका इन्वर्स निकाल ही नहीं सकते, ठीक है। अच्छा चलो किसके थ्रू एक्सपेंड कर दे इसके, इसको कर देते हैं फर्स्ट कॉलम के थ्रू, फर्स्ट कॉलम के अलोंग एक्सपेंड कर देते हैं। तो मान लेंगे वन के को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, इसके माइनस से, टू टू फाइव ज़ा टेन माइनस जीरो, है ना। फिर यहाँ क्या लेंगे, ज़ीरो इंटू समथिंग आएगा और ये दोनों ज़ीरो है मतलब हट ही जाएगी, ठीक है। तो ये वन इंटू टेन मतलब टेन आ गया अपना, ठीक है। Not equal to zero है, नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है, तो इसका मतलब इसका इन्वर्स निकाल सकते हैं। तो इसका इन्वर्स निकालने के लिए अपने को निकालना पड़ेगा adjoint of A. Adjoint of A क्या बताया मैंने, कोफैक्टर मैट्रिक्स का ट्रांसपोज। तो मैं यहाँ कोफैक्टर मैट्रिक्स लिखूंगा, यहाँ ट्रांसपोज करके लिख दूंगा, वो अपना हो जाएगा Adjoint ऑफ ए, ठीक है। तो कोफैक्टर देखो ध्यान से करते हैं, इस वन का, अच्छा कोफैक्टर में साइन चेंज कहाँ कहाँ करने होते हैं अपने को, यहाँ यहाँ पे, ठीक है। अच्छा इस वन का कोफैक्टर क्या होगा, हटा दो तो क्या आया, फाइव टू ज़ा ten minus zero which is ten आया, ठीक है। अच्छा इसका कोफैक्टर क्या होगा, जीरो माइनस जीरो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, जीरो आ गया, ठीक है। इसका कोफैक्टर क्या होगा, ये जीरो माइनस जीरो जीरो आ गया, ठीक है। इसका कोफैक्टर क्या होगा, तो ये टू फाइव ज़ा टेन माइनस जीरो तो टेन आएगा, ठीक है। साइन चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ तो चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ी क्योंकि अपना जीरो ही आ रहा था, ठीक है। फिर यहाँ पे इस टू का, तो ये रो हटा दो, ये कॉलम हटा दो, है ना, तो कॉर्नर वाले बच गए five minus zero which is five. इसका हटा दो तो ये ज़ीरो माइनस ज़ीरो, ठीक है। ये फोर टू ज़ा एट माइनस सिक्स कितना होता है, टू, ठीक है। इसके बाद इसका तो ये फोर माइनस ज़ीरो आया, मतलब फोर आएगा, लेकिन साइन चेंज होगा, ठीक है। इस फाइव का तो two minus zero which is two, ठीक है। ट्रांसपोज कर दो, अपना Adjoint आ जाएगा। तो टेन ज़ीरो ज़ीरो, यह आया अपना माइनस टेन फाइव ज़ीरो, यह आया अपना टू माइनस फोर टू, ये अपना क्या आ गया, Adjoint ऑफ ए, ठीक है। तो थोड़ा ध्यान से करना बस, है ना। ए गिवन है अपने को, डिटर्मिनेंट ए निकाल लिया जो कि टेन है। Adjoint ऑफ ए कैसे निकाला, पहले कोफैक्टर मैट्रिक्स निकाल लिया, उसका ट्रांसपोज कर दिया तो अपना आ गया Adjoint ऑफ ए, ठीक है। अब फॉर्मूला क्या है इनवर्स निकालने का, A inverse is equal to one upon determinant of A into adjoint of A, तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए कितना है, टेन, और Adjoint ऑफ ए कितना है, ये ten minus ten two zero five minus four and zero zero two, ठीक है। अब ये वन अपॉन टेन है, ठीक है, तो इस टेन को अंदर डिवाइड में भेज सकते हैं, ठीक है। तो टेन को टेन से डिवाइड करेंगे तो वन, यहाँ क्या आएगा माइनस वन, यहाँ टू अपॉन टेन होगा, टू अपॉन टेन ये कैंसिल होके आ जाएगा वन अपॉन फाइव, ठीक है। ये तो ज़ीरो है ही, ये फाइव अपॉन टेन करेंगे तो one upon two minus four upon ten क्या आएगा, minus four upon ten, two upon five, वो भी माइनस का, तो माइनस का टू अपॉन फाइव। इसके बाद ये ज़ीरो, ये ज़ीरो और टू अपॉन टेन करेंगे तो अपना आएगा वन अपॉन फाइव। तो ये अपना आ गया ए इनवर्स। कैसे किया, ए है, कोफैक्टर मैट्रिक्स निकाल लिया, इसका ट्रांसपोज कर दिया, Adjoint ऑफ ए आ गया, डिटर्मिनेंट ए की वैल्यू टेन है ही तो वैल्यू रख दी, बस हो गया सोल्व। ओके, हाँ, तो क्वेश्चन नंबर एट सोल्व करते हैं। मैट्रिक्स सी वन है, इसका इनवर्स निकालना है, ठीक है। तो पहले डिटर्मिनेंट ए की वैल्यू निकाल लेते हैं, किसके अलोंग एक्सपेंड कर दें, आर वन के अलोंग एक्सपेंड कर दें, क्योंकि एक ही एक ही लेना पड़ेगा, ठीक है। तो वन इंटू क्या आएगा, माइनस थ्री माइनस जीरो, है ना। तो अपना आ गया डिटर्मिनेंट ए कितना आ गया, माइनस थ्री। चलो तो सोल्व कर दो। अब अपने को निकालना है Adjoint ऑफ ए। तो Adjoint ऑफ ए निकालने के लिए अपने को कोफैक्टर मैट्रिक्स निकालना पड़ेगा, उसका ट्रांसपोज करना पड़ेगा, ठीक है। चलो तो कोफैक्टर मैट्रिक्स निकाल लेते हैं। इस वन का कोफैक्टर क्या होगा, माइनस थ्री, ठीक है। और ये बात ध्यान रखना, यहाँ यहाँ पे अपन क्या करेंगे, साइन चेंज करेंगे। इस जीरो का कोफैक्टर क्या होगा, माइनस थ्री माइनस जीरो, तो माइनस थ्री बचेगा, वो हो जाएगा प्लस का थ्री, क्योंकि साइन चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद ये क्या, six minus fifteen, six minus fifteen कितना होता है, माइनस नाइन, ठीक है। इस थ्री का कोफैक्टर क्या होगा, जीरो माइनस जीरो, ये तो जीरो ही हो जाएगा, ठीक है। इस थ्री का तो minus one plus sorry minus one minus zero, है ना, तो minus one minus zero minus one, ठीक है। इस जीरो का तो टू आएगा ओनली, ठीक है, लेकिन साइन चेंज करना पड़ेगा तो माइनस टू हो जाएगा। इस फाइव का ज़ीरो, इस टू का तो ये भी हो गया अपना ज़ीरो, और इस माइनस वन का आया थ्री। ओके, ट्रांसपोज कर दो, चलो तो ट्रांसपोज करने से क्या आएगा, minus three three oh sorry minus three three minus nine, ठीक है, zero minus one minus two, और ये आ गया ज़ीरो ज़ीरो थ्री। ये अपने कर दिया ट्रांसपोज, ठीक है। अब अपने को निकालना है ए इनवर्स। ए इनवर्स का फॉर्मूला क्या होता है, पहले तो ये पता होना चाहिए, one upon determinant of A into adjoint of A, ठीक है। चलो वैल्यू रख दो, डिटर्मिनेंट ए की वैल्यू क्या है, माइनस थ्री, और Adjoint ऑफ ए अपना ये आ गया minus three zero zero three minus one zero minus nine minus two three. Okay, तो माइनस थ्री को अंदर डिवाइड में लेके जा सकते हैं या ओनली माइनस को भी लेके जा सकते हैं, और ये आंसर अपना आ चुका है। ओके, तो क्वेश्चन नंबर नाइन सोल्व करते हैं। ये मैट्रिक्स अपने को गिवन है, पहले इसका निकाल लेते हैं डिटर्मिनेंट, ठीक है। चलो तो टू इंटू किससे मल्टीप्लाई होगा, to minus one minus zero से, ठीक है। इसका साइन चेंज करेंगे तो माइनस वन इंटू किससे मल्टीप्लाई होगा, फोर माइनस ज़ीरो से, ठीक है। फिर प्लस थ्री इंटू क्या लेंगे, फोर टू ज़ा एट माइनस और ये आएगा सेवन, ठीक है। चलो तो सोल्व कर लो, तो ये क्या आया, माइनस टू आ जाएगा और ये माइनस फोर आ जाएगा और वो आ जाएगा प्लस का थ्री, ठीक है। तो माइनस सिक्स हो गया, minus six plus three means minus three, ठीक है, not equal to zero है, इसका मीन्स इसका अपन इनवर्स फाइंड कर सकते हैं। तो Adjoint ऑफ ए कैसे निकालेंगे, पहले कोफैक्टर मैट्रिक्स का ट्रांसपोज कर देंगे। चलो कोफैक्टर निकाल देते हैं सभी एलिमेंट्स के, ठीक है। तो जो ये टू है इसका कोफैक्टर निकाल लेते हैं, ठीक है। तो क्या आएगा, minus one, only minus one, ठीक है। पता तो है ही साइन कहाँ कहाँ पे चेंज करने हैं और क्यों करने हैं, ठीक है। ओके, वन का कोफैक्टर निकालेंगे तो four minus zero means four ही आ गया, लेकिन साइन चेंज करना है, ठीक है। फिर इसका कोफैक्टर निकालते हैं तो फिर फोर टू ज़ा एट माइनस सेवन आएगा which is one. इस फोर का निकाल लेते हैं तो भाई one minus six, one minus six कितना होता है, माइनस फाइव, लेकिन साइन चेंज, ठीक है। इस माइनस वन का निकालो, टू और प्लस ट्वेंटी वन है ना, ऐसे ही तो आएगा, टू माइनस का साइन लगाओगे फिर ये माइनस ट्वेंटी वन आएगा, ठीक है। तो ये प्लस का हो जाएगा, तो टू प्लस ट्वेंटी वन कितना, ट्वेंटी थ्री।
ओके, फिर आगे देखते हैं इस जीरो का, तो ये ऐसे हो गया, तो क्या है टू टू ज़ा four plus seven which is eleven, तो साइन चेंज हो जाएगा, पता है ना, है ना, इस माइनस सेवन का, तो इसकी रो और कॉलम को डिलीट कर दो, तो जीरो प्लस थ्री तो थ्री आ जाएगा, ठीक है। इसका निकालेंगे तो ऐसे हटा दो, two sorry zero minus twelve तो माइनस ट्वेल्व आएगा, लेकिन साइन चेंज होगा। फिर इस वन का minus two minus four which is minus six, तो ये अपना आ गया कोफैक्टर मैट्रिक्स। इसका क्या कर देंगे, ट्रांसपोज कर दो, चलो तो ट्रांसपोज कर देते हैं, तो क्या आया minus one minus four one five twenty three minus eleven three twelve and minus six. ये अपना आ गया Adjoint ऑफ ए। अपने को निकालना है ए इनवर्स। ए इनवर्स कैसे निकालेंगे, one upon determinant of A into adjoint of A. चलो वैल्यू रख दो, डिटर्मिनेंट ए की वैल्यू क्या है माइनस थ्री, और Adjoint ऑफ ए की वैल्यू रख दो minus one five three minus four twenty three twelve one minus eleven minus six. तो ये आ गया अपना आंसर। ओके, हाँ तो क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। ये मैट्रिक्स गिवन है अपने को, पहले अपन निकालेंगे डिटर्मिनेंट ऑफ ए, किसके थ्रू एक्सपेंड कर दे, किसके अलोंग कर दे, चलो फर्स्ट रो के अलोंग ही करते हैं, ठीक है। तो वन लिया, मल्टीप्लाई करेंगे फोर टू जा एट माइनस सिक्स, ठीक है। इसका साइन चेंज करके लेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे ज़ीरो प्लस नाइन, ठीक है। टू लेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे ज़ीरो माइनस सिक्स, ठीक है। तो ये क्या आया वन इंटू टू, तो आ गया अपना टू, ठीक है। ये क्या आएगा वन इंटू नाइन, तो मतलब प्लस नाइन, ठीक है, माइनस सिक्स, तो ये आ गया minus twelve, nine to eleven minus twelve तो minus one, not equal to zero है, मीन्स नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है, तो इसका इन्वर्स अपन आसानी से निकाल सकते हैं। तो कैसे निकालते हैं, पहले अपन निकालना पड़ता है अपने को adjoint of A. Adjoint of A कैसे निकलता है, कोफैक्टर मैट्रिक्स का ट्रांसपोज। चलो तो कोफैक्टर मैट्रिक्स निकाल लेते हैं, ठीक है। तो इसका फर्स्ट एलिमेंट का कोफैक्टर, अच्छा साइन कहाँ चेंज करने होते हैं पता है, चार पोजीशन पे, ठीक है। क्यों करने होते हैं ये पता होना चाहिए, हर वीडियो में नहीं बताऊंगा। तो इसका कोफैक्टर क्या आएगा, ऐसे फोर टू जा एट और माइनस सिक्स टू आ जाएगा।
इसका कोफैक्टर कैसे निकालेंगे, ज़ीरो माइनस नाइन आ रहा है, ठीक है, माइनस नाइन, तो फिर साइन चेंज करना पड़ेगा तो प्लस नाइन हो गया, ठीक है। फिर इसका कोफैक्टर निकालेंगे तो तो ये ज़ीरो माइनस सिक्स, तो कितना आएगा माइनस सिक्स। इसका कोफैक्टर निकालो तो सेकंड रो हटा दो, फर्स्ट कॉलम हटा दो, है ना, ये बचेंगे माइनस फोर माइनस और माइनस फोर, तो ये माइनस फोर प्लस फोर हो जाएगा, ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। इसका कोफैक्टर निकालते हैं तो ये हटा दो, बीच की रो हटा दो, है ना, तो ये कॉर्नर वाले बचे फोर माइनस सिक्स माइनस का टू। इसका निकालते हैं तो ये हट जाएगा, तो क्या आएगा माइनस टू और plus three, minus two plus three क्या होता है प्लस वन, साइन चेंज करो, ठीक है। इसके बाद इसका कोफैक्टर क्या आएगा three minus four which is minus one, है ना। फिर इसका कोफैक्टर तो ये आएगा ज़ीरो ना sorry minus three minus zero, तो माइनस थ्री आएगा, लेकिन साइन चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हो गया फिर two minus zero which is two, transpose करो, चलो क्या आएगा two nine minus six, two nine minus six, zero minus two minus one, ठीक है, माइनस वन थ्री टू, ये अपना आ गया Adjoint ऑफ ए, ठीक है। तो ए इनवर्स कैसे निकलेगा, one upon determinant of A into adjoint of A. तो डिटर्मिनेंट ए की वैल्यू क्या है माइनस वन, और Adjoint ऑफ ए कितना है two zero minus one nine minus two three minus six minus one two. क्या करेंगे माइनस से अंदर, ये देखो माइनस वन होगा तो माइनस वन को अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो अपना आंसर क्या आएगा, ये हो जाएगा माइनस टू जीरो प्लस का वन, मतलब साइन चेंज हो जाएगा अंदर सभी का, ठीक है। तो साइन चेंज कर दो तो ये आ गया अपना inverse of the given matrix A, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, ए दे रखा है, कोफैक्टर मैट्रिक्स निकाला, उसका ट्रांसपोज किया, डिटर्मिनेंट ए निकाला, फॉर्मूला में वैल्यू पुट की, बस ए इनवर्स अपना आ चुका है। ओके, हाँ, तो क्वेश्चन नंबर इलेवन सोल्व करते हैं, ठीक है। सेम क्वेश्चन है, इनवर्स निकालना है, चलो तो स्टार्ट करते हैं। जो मैट्रिक्स दे रखा था उसको अपन ने ए मान लिया, ठीक है, और ए के एलिमेंट अपने को ये गिवन है, ठीक है। चलो तो सबसे पहला काम क्या होता है, डिटर्मिनेंट ए की वैल्यू निकालनी। चलो डिटर्मिनेंट ए की वैल्यू निकालने के लिए क्या करेंगे, फर्स्ट रो के अलोंग इसको कर देंगे एक्सपेंड, ठीक है। चलो तो करो एक्सपेंड, तो वन मल्टीप्लाई आएगा वन मल्टीप्लाई आएगा तो फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम हट जाएगा, ये दोनों मल्टीप्लाई होंगे तो क्या आएगा, माइनस का कोस स्क्वायर अल्फा और फिर साइन माइनस का, और इन दोनों का प्रोडक्ट क्या होता है, साइन स्क्वायर अल्फा। तो यहाँ से माइनस कॉमन ले सकते हैं, तो बाहर माइनस ऑफ वन हो गया, तो अंदर क्या दोनों प्लस के हो गए माइनस कॉमन लेने के बाद, ठीक है। और ये sine square alpha plus cos square alpha की वैल्यू वन होती है, अपने को पता है, तो अपना आंसर आया minus one, this is not equal to zero, ठीक है। तो ये जो मैट्रिक्स है अपना नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है, क्योंकि इसका डिटरमिनेंट जीरो नहीं आ रहा, तो इसका मतलब क्या होता है कि इसका अपन इन्वर्स फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो चलो फाइंड इन्वर्स फाइंड करने के लिए क्या करना होता है अपने को, Adjoint ऑफ ए निकालना होता है, ठीक है। Adjoint ऑफ ए कैसे निकलता है, कोफैक्टर मैट्रिक्स का करते हैं अपन ट्रांसपोज, ठीक है। तो पहले कोफैक्टर मैट्रिक्स निकाल लेते हैं, ठीक है। कोफैक्टर मैट्रिक्स निकालते टाइम अपने को पता होना चाहिए कि यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे साइन चेंज करते हैं जो भी अपना माइनर आता है उसका, ठीक है, तो वो कोफैक्टर आ जाते हैं। अच्छा, जैसे अपन इसकी बात करेंगे तो फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम हटा लो, तो minus cos square alpha minus sine square alpha यही आएगा, और उसकी वैल्यू माइनस वन, ठीक है। इसकी वैल्यू क्या हो गई अपनी माइनस वन। उसके बाद इस सेकेंड की, ठीक है, सेकंड एलिमेंट की निकालते हैं, तो ये सेकंड कॉलम और फर्स्ट रो हटा दो, ठीक है। तो ये बचे, ये जीरो हो गया, माइनस जीरो, तो जीरो आ जाएगा, ठीक है। इसका निकालेंगे तो ये हट जाएगी फर्स्ट रो थर्ड कॉलम, ठीक है, तो जीरो माइनस जीरो जीरो आएगा। इसका निकालेंगे तो तो सेकंड रो और फर्स्ट कॉलम हट जाएगा, ये बचेंगे जीरो माइनस जीरो जीरो ही आएगा इसका भी, ठीक है। फिर अपन इसका निकालते हैं कोस अल्फा, कोस अल्फा का है ना, इस वाले का, तो ये मतलब सेकंड रो सेकंड कॉलम हट जाएगा, तो ये बचा माइनस का कोस अल्फा माइनस जीरो, तो माइनस का आ गया यहाँ कोस अल्फा, ठीक है। इसकी बात करेंगे तो ये हट जाएंगे तो क्या आएगा कोस अल्फा, ये sorry sine alpha minus zero, तो साइन अल्फा आएगा, ठीक है। लेकिन अपने को इसका साइन चेंज करना पड़ेगा, ठीक है, तो माइनस का साइन अल्फा हो गया। देखो यहाँ यहाँ साइन चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ी क्योंकि दोनों जीरो ही आई ऑलरेडी, ठीक है। इसका निकालते हैं तो ये भी आ जाएगा अपना जीरो, और साइन अल्फा का निकालेंगे तो थर्ड रो और सेकंड कॉलम हटा दो, तो क्या आया साइन अल्फा माइनस जीरो, मतलब साइन अल्फा ही आया, लेकिन साइन चेंज करने की ज़रूरत है, ठीक है। इसका निकालेंगे तो क्या आएगा कोस अल्फा माइनस जीरो, मतलब कोस अल्फा, कर दो इसका ट्रांसपोज, ठीक है। ट्रांसपोज करोगे तो क्या आएगा minus one zero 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 minus cos alpha minus sine alpha, ठीक है। फिर zero minus sine alpha cos alpha, ये अपना आ गया Adjoint ऑफ ए। अब इनवर्स निकालते हैं। इनवर्स का फॉर्मूला क्या होता है, A inverse which is equal to one upon determinant of A into adjoint of A. चलो वैल्यू पुट कर दो बस, तो वन अपॉन डिटर्मिनेंट ए की वैल्यू क्या है, माइनस वन, Adjoint ए अपना ये रहा minus one zero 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 minus cos alpha minus sine alpha zero minus sine alpha और कोस अल्फा। तो ये क्या हुआ, माइनस वन, माइनस वन को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो सभी से होगा, ठीक है, तो साइन चेंज हो जाएगा सभी एलिमेंट्स का, ये हो जाएगा प्लस का वन, जीरो पे तो कोई इफेक्ट ही नहीं पड़ेगा, है ना, ये जीरो, ये हो जाएगा प्लस का कोस अल्फा, ये हो जाएगा प्लस का साइन अल्फा, ठीक है, ये प्लस का साइन अल्फा, ये जीरो तो रहेगा ही, और ये हो जाएगा माइनस का कोस अल्फा। तो ये आ गया अपना inverse of the matrix A, ठीक है। तो कैसे किया शॉर्ट में देखो जल्दी से, मैट्रिक्स ए गिवन था, डिटरमिनेंट निकाला, माइनस वन आया, Adjoint निकालने के लिए कोफैक्टर मैट्रिक्स बनाया, उसका ट्रांसपोज कर दिया, Adjoint आ गया। तो फिर ये फॉर्मूला होता है, इसमें डिटरमिनेंट ए की जगह माइनस वन, Adjoint ए अपना ये रख दिया, माइनस वन को अंदर मल्टीप्लाई कर दिया, तो अपना आ गया ए इनवर्स। एक मजे की बात है इस क्वेश्चन में, क्या है कि जो अपना क्वेश्चन था, जो अपना मैट्रिक्स दे रखा था, वो ही अपना इसका आ गया इनवर्स आ गया, ठीक है। तो ये क्वालिटी है इस क्वेश्चन में, ठीक है, जो मैट्रिक्स दे रखा था वो ही इसका इनवर्स आया है। ओके, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन है let A is equal to matrix दे रखा है ये और बी मैट्रिक्स दे रखा है, verify that A B inverse is equal to B inverse dot A inverse, ये अपने को वेरीफाई करना है, ठीक है। एक मैट्रिक्स ए दे रखा है, एक मैट्रिक्स बी दे रखा है, ये वेरीफाई करना है। तो देखो ध्यान से क्या कैसे करना पड़ेगा। पहले अपन ए बी को मल्टीप्लाई करेंगे तो एक नया मैट्रिक्स आएगा, उसका इनवर्स निकालेंगे, वो तो हो जाएगी अपनी लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है। राइट हैंड साइड में क्या करना पड़ेगा अपने को, बी का इनवर्स निकालना पड़ेगा, ए का इनवर्स, और उन दोनों को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। पहले बी का इनवर्स लिखेंगे फिर ए का इनवर्स, तो वो दोनों इक्वल आ जाएंगे, तो अपना वेरीफाई हो गया, ठीक है। लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड इक्वल आ गई तो क्या हो जाएगा, वेरीफाई हो जाएगा। चलो तो देखो अपने को ए का इनवर्स भी निकालना पड़ेगा, बी का इनवर्स भी, ए बी का प्रोडक्ट और फिर उनका इनवर्स, ठीक है। तो पहले मैं ए का इनवर्स निकाल लेता हूँ। ए का इनवर्स निकालने के लिए पहले मैंने डिटर्मिनेंट ए की वैल्यू निकाली, जो कि क्या होगी, फिफ्टीन माइनस फोर्टीन, क्या होगी, fifteen minus fourteen which is equal to one, ठीक है। अब बात करते हैं अपन किसके, तो Adjoint निकालना पड़ेगा, ए का Adjoint भी निकालना पड़ेगा अगर अपने कोई इनवर्स निकालना है तो, ठीक है। चलो तो Adjoint कैसे निकालते हैं, टू बाई टू मैट्रिक्स का डायगोनल मैट्रिक्स, तो डायगोनल एलिमेंट तो क्या हो जाते हैं, इंटरचेंज हो जाते हैं। तो फाइव यहाँ आ गया, थ्री यहाँ आ गया, और इन दोनों का साइन चेंज हो जाता है, माइनस टू हो गया, माइनस सेवन हो गया, ठीक है। ए का इनवर्स का फॉर्मूला क्या होगा, one upon determinant of A into adjoint of A, ठीक है, सिंपल सी बात है। तो इसकी वैल्यू है वन, तो बाहर वन अपॉन वन आएगा, मतलब जस्ट वन है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। Adjoint ए अपना ये है five minus seven minus two three, यही अपना आ गया ए इनवर्स, ठीक है, ये अपना हो गया ए इनवर्स कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। फिर अपने को निकालना है बी इनवर्स, तो बी इनवर्स निकालने के पहले डिटर्मिनेंट भी निकालना पड़ेगा। कैसे आएगा, सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, तो कितना आया माइनस टू, ठीक है, कितना आ गया माइनस टू। तो बी का इनवर्स निकालने के लिए पहले अपने को Adjoint ऑफ बी निकालना पड़ेगा। Adjoint ऑफ बी कैसे निकालेंगे, टू बाई टू का मैट्रिक्स है तो डायगोनल एलिमेंट तो है वो इंटरचेंज हो जाएंगे, नाइन यहाँ आ गया, सिक्स यहाँ आ गया, इन दोनों का साइन चेंज कर दो, माइनस सेवन माइनस एट, ठीक है। तो अपना एड ये बी का इनवर्स निकालेंगे तो क्या आएगा, बी का इनवर्स फॉर्मूला क्या बनेगा बी का इनवर्स का, B inverse which is equal to one upon determinant of B into adjoint of B. Value रख दो तो क्या आया, one upon minus two nine minus eight minus seven six, ये अपना आ गया बी इनवर्स, ठीक है। अब आगे बात करते हैं A B inverse. A B inverse निकालना पड़ेगा, तो ए बी इनवर्स निकालने के लिए पहले अपन ए बी तो निकालेंगे, ए बी का प्रोडक्ट तो, ठीक है। तो ए है अपना थ्री सेवन टू फाइव, ठीक है, और बी अपना है, बी क्या है six eight seven nine, six eight seven nine, ठीक है। तो प्रोडक्ट कैसे करते हैं मैट्रिक्स का, फर्स्ट वाले मैट्रिक्स के क्या लेते हैं रो, और सेकंड का कॉलम, तो ये रो को इस कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे, इस रो को इस कॉलम से, ठीक है। करो तो कितना आया, सिक्स थ्री जा एटीन प्लस सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, ठीक है। फिर सेकेंड कॉलम से करेंगे तो थ्री एट जा twenty four plus nine seven जा सिक्सटी थ्री, ठीक है। फिर इसको करो सिक्स टू जा ट्वेल्व प्लस फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, फिर सेकंड कॉलम से करेंगे सेकंड रो को तो एट टू जा सिक्सटीन प्लस नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, ठीक है। तो अपना ए बी आ गया, कितना आएगा ए बी, इन दोनों को ऐड कर दो तो कितना हो गया सिक्सटी सेवन, ठीक है। इन दोनों को ऐड कर दो कितना आया एटी सेवन, इन दोनों को ऐड कर दो कितना आएगा फोर्टी सेवन, इन दोनों को ऐड करने से फिफ्टी नहीं सिक्सटी वन, तो ये आ गया अपना ए बी। तो ए बी का इनवर्स भी तो निकालना है ना, तो ए बी इनवर्स कैसे निकालेंगे, पहले ए बी का डिटर्मिनेंट चाहिएगा अपने को, ठीक है। तो ए बी का डिटर्मिनेंट क्या आएगा, इन दोनों का multiply sixty seven into sixty one minus forty seven into eighty seven. चलो मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो सिक्सटी सेवन को सिक्सटी वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन से कर दो पहले, सिक्सटी सेवन आ गया, सिक्स से करो सिक्स सेवन जा forty two, four six six जा थर्टी सिक्स और फोर फोर्टी, तो कितना आया seven eight zero four, four thousand eighty seven, ठीक है। फोर्टी सेवन को एटी सेवन से करो तो सेवन सेवन जा forty nine, four carry, seven four जा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट और फोर थर्टी टू, एट से करो एट सेवन जा fifty six, five carry, eight four जा थर्टी टू और फाइव थर्टी सेवन, कितना आया nine eight zero four, four zero eight nine, ठीक है। तो इसका तो आया sixty seven into sixty one four thousand eighty seven, ठीक है, और forty seven into eighty seven का आया फोर थाउजेंड एटी नाइन, तो कितना आ गया माइनस टू आ गया। ए बी का डिटर्मिनेंट है वो कितना आ गया माइनस का टू, ठीक है। अब देखो ए बी का अपने को इन्वर्स निकालना है तो ए बी का इन्वर्स निकालना है तो क्या Adjoint ऑफ ए बी निकलना चाहिए अपने पास। Adjoint ऑफ ए बी कैसे निकलेगा, देखो जो ए बी है अपना वो टू बाई टू का मैट्रिक्स है, तो टू बाई टू का मैट्रिक्स का Adjoint निकालना तो ईजी है। क्या डायगोनल मैट्रिक्स डायगोनल एलिमेंट्स है उनको इंटरचेंज कर दो, सिक्सटी वन ऊपर आ गया सिक्सटी सेवन नीचे, ठीक है, और इन दोनों का साइन चेंज कर दो, माइनस फोर्टी सेवन और माइनस का एटी सेवन, ठीक है। अच्छा अब बात करते हैं ए बी के इनवर्स की, ए बी का इनवर्स, ठीक है। तो ए इंटू बी का इनवर्स कैसे निकलेगा, one upon determinant of A B into adjoint of A B, यही तो आएगा, ठीक है। तो one upon determinant of A B, determinant A B की वैल्यू क्या है टू, तो माइनस वन अपॉन टू आ गया, और ये Adjoint ऑफ ए बी क्या है sixty one minus eighty seven minus forty seven और सिक्सटी सेवन, तो ये आ गया अपना ए बी का इनवर्स, ठीक है। अब बात करते हैं, ये ए बी का इनवर्स आ गया, इसका मतलब कौन सा आ गया, ये लेफ्ट हैंड साइड आ चुकी है अपनी, ठीक है। तो राइट हैंड साइड में क्या करना है, B inverse into A inverse और करना है, ठीक है। तो यहाँ मैं लिख देता हूँ right hand side which is equal to B inverse dot A inverse, ठीक है। ये अपनी आ गई लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है। चलो तो बी इनवर्स क्या आया अपना, वो आया माइनस वन अपॉन टू और nine minus eight minus seven six, और ए इनवर्स कितना आया, ये आया five minus seven minus two three. दोनों को क्या करेंगे मल्टीप्लाई कर दो, तो माइनस वन अपॉन टू बाहर है ही, इसको मत छेड़ो, ठीक है। तो मल्टीप्लाई कर देंगे तो दिख रहा है। अच्छा तो फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम से करेंगे, ठीक है। तो नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव आएगा और ये होगा इससे, तो कितना आया प्लस सिक्सटीन। फिर फर्स्ट रो को सेकंड कॉलम से करेंगे तो नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, वो भी माइनस का, और ये माइनस का ट्वेंटी फोर, ठीक है। सेकंड रो को करो फर्स्ट कॉलम से, माइनस थर्टी फाइव और माइनस ट्वेल्व, सेकेंड रो को सेकेंड कॉलम से करो तो प्लस का फोर्टी नाइन और प्लस एटीन। चलो तो माइनस वन अपॉइंट टू बाहर है ही, ठीक है। अच्छा ऐड कर दो, ये फोर्टी फाइव और सिक्सटीन कितना होगा, सिक्सटी वन, ठीक है। माइनस के हैं दोनों, ऐड हो जाएंगे तो माइनस का कितना आ जाएगा, सिक्स टू एट्टी सेवन, ठीक है। ये दोनों ऐड हो जाएंगे तो माइनस का टोटल कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर्टी सेवन, ठीक है। और ये कितना हो जाएगा, सेवनटीन वन सिक्सटी सेवन, ठीक है। अब देखो तो अपनी लेफ्ट हैंड साइड क्या आई, minus one upon two sixty one minus eighty seven minus forty seven sixty seven, ठीक है। अच्छा और राइट हैंड साइड भी क्या आई, minus one upon two sixty one minus eighty seven minus forty seven sixty seven, ठीक है, बिल्कुल सेम है। तो क्या लिख देंगे अपन बाद में कि L H S is equal to R H S, और लिख देना हैंस वेरीफाइड, ठीक है। एक बार शॉर्ट में देखो क्या किया, ए था, ए का इनवर्स निकाल दिया, बी था, बी का इनवर्स निकाल दिया, ए बी को मल्टीप्लाई किया, उसका इनवर्स निकाल दिया, ठीक है। तो ए बी का मल्टीप्लाई, ए बी का इनवर्स आ गया अपना, लेफ्ट हैंड साइड सोल्व हो गई, ठीक है। जो बी इनवर्स आया और ए इनवर्स आया उनको मल्टीप्लाई कर दिया तो अपना ये आ गया। तो दोनों लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों इक्वल आ गई तो बोल देंगे वेरीफाई हो चुका है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, if A is equal to, एक मैट्रिक्स दे रखा है A, so that A square minus five A plus seven I is equal to zero, hence find A inverse. देखो करना क्या है, पहले तो ये जो इक्वेशन दे रखी है इसको वेरीफाई करना है अपने को, ठीक है, है ना। और फिर अपने को इसी इक्वेशन का यूज़ करके ए इनवर्स फाइंड करना है, ठीक है। अब पहले वाला फॉर्मूला यूज़ नहीं करेंगे, इस इक्वेशन का ही यूज़ करके अपने को ए इनवर्स फाइंड करना है। चलो तो देखो ध्यान से कैसे करेंगे। देखो इस इक्वेशन में ए स्क्वायर आ रहा है, ए तो है ही और आई भी है, है ना। तो पहले ए स्क्वायर की वैल्यू निकाल लेते हैं। ए स्क्वायर की वैल्यू कैसे आएगी, ए इंटू ए से, ठीक है। ए को ए से ही मल्टीप्लाई कर देंगे तो अपनी आ जाएगी ए स्क्वायर की वैल्यू। तो मैंने ए को दो बार लिख दिया है, इनको अब मल्टीप्लाई करेंगे। तो मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, प्रोसेस वही है, ठीक है। इसकी रो और इसका कॉलम, तो क्या आएगा नाइन माइनस वन, ठीक है। तो फिर सेकंड कॉलम से करेंगे तो थ्री प्लस टू, फिर सेकंड रो को फर्स्ट कॉलम से करेंगे तो माइनस थ्री माइनस टू, और सेकंड कॉलम से करेंगे तो माइनस वन फोर, ठीक है। ये आ गया अपना, है ना। तो मैं यही चेंज कर देता हूँ ना। तो ये हो गया नाइन माइनस वन कितना, एट, ये कितना हो गया फाइव, ये कितना हो गया माइनस फाइव, और ये प्लस का थ्री, ठीक है। चलो ए स्क्वायर की वैल्यू अपनी आ चुकी है, ए स्क्वायर अपने लिखा ए मल्टीप्लाई विद ए, ठीक है, तो ए स्क्वायर की वैल्यू ये आ गई है। अब देखो ध्यान से, वो लेफ्ट हैंड साइड ले लेते हैं इक्वेशन की, क्या है वो, A square minus five A plus seven I, ठीक है, इसको इक्वल टू जीरो लाना है, तो चलो वैल्यू रखते जाओ। ए स्क्वायर की value eight five minus five three minus five into A की value three one minus one two, ठीक है, प्लस सेवन, और आई क्या, आई कौन सा लेंगे, टू बाई टू वाला लेंगे, ठीक है, वन जीरो जीरो वन। चलो तो सोल्व कर देते हैं फिर। तो ये अपना आया eight five minus five three, ठीक है, माइनस का साइन, फाइव को अंदर मल्टीप्लाई कर दो, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव माइनस फाइव और टेन, ठीक है, और इसमें सेवन को अंदर मल्टीप्लाई कर दो, सेवन जीरो जीरो सेवन, ये अपना आ चुका है, ठीक है। बस अब तीनों को सोल्व कर दो। कैसे करोगे सोल्व, एट, ये माइनस का फिफ्टीन हो जाएगा, है ना, ये ध्यान रखना इस वाले के साइन चेंज हो गए अंदर एलिमेंट्स के, क्योंकि बाहर माइनस है, ठीक है। तो एट माइनस फिफ्टीन और प्लस सेवन एक साथ कर देता हूँ, है ना। फिर ये five minus five plus zero, five minus five plus zero, इधर माइनस फाइव प्लस का five, minus five plus five plus zero, और ये three minus ten plus seven, three minus ten plus seven. आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं, इन दोनों को पहले माइनस कर लो और फिर उसको ऐड कर दो, ठीक है। वो अगर इजी लगता है तो उससे कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो अपना क्या आया, ये क्या बनेगा, एट और सेवन फिफ्टीन माइनस फिफ्टीन जीरो बना, फाइव माइनस फाइव कितना बना, जीरो, ये क्या बना जीरो, और ये क्या बना जीरो, तो ये आ गया ना अपना मैट्रिक्स ओ, ठीक है। इतना हो गया क्लियर, ठीक है। देखो अभी तक क्या किया अपन ने, ए था, ए स्क्वायर निकालने के लिए ए मल्टीप्लाइड विद ए किया तो ए स्क्वायर आ गया, उस इक्वेशन की लेफ्ट हैंड साइड ले ली अपन ने, ए स्क्वायर की वैल्यू पुट की, ए की की और आई की की, अंदर मल्टीप्लाई कर दिया फाइव से और सेवन से, ठीक है। फिर इसको सोल्व कर दिया तो अपना आ गया जीरो मैट्रिक्स, ठीक है। तो इतना ही ये तो हो चुका है, आधा पार्ट हो चुका है इसका। अब अपने को क्या करना है, ये प्रूफ तो वेरीफाई तो हो गया, ये इक्वेशन है ना, सो हो गई। अब क्या करना है, इसी इक्वेशन का यूज करके अपने को निकालना है ए इनवर्स। तो वो कैसे निकालेंगे चलो देखते हैं, ठीक है। तो मैं ये रब कर देता हूँ थोड़ा। चलो तो इक्वेशन अपनी ये, ठीक है। क्या करते हैं, सेवन आई को इस साइड में ट्रांसफर कर देते हैं तो वो हो जाएगा माइनस का सेवन आई, ठीक है, माइनस का सेवन आई, ठीक है। अब एक चीज होती है, एक तो होता है प्री मल्टीप्लाई, एक होता है पोस्ट मल्टीप्लाइड।
देखो अपने को इसका इनवर्स निकालना है, ए का इनवर्स, तो अपन ने ए इनवर्स से पोस्ट मल्टीप्लाइड कर दिया, पोस्ट मतलब बाद में, ठीक है। तो ये क्या है अपना A square means A into A है, ठीक है, और इसको ए इनवर्स से मल्टीप्लाई माइनस फाइव ए है, इसको बाद में ए इनवर्स से मल्टीप्लाई, पोस्ट मल्टीप्लाइड है तो बाद में लिखेंगे अपन, ठीक है, minus seven I into A inverse, ये भी पोस्ट मल्टीप्लाइड, ठीक है। अब देखो हुआ क्या, इससे कैसे निकलेगा इनवर्स, अपन ने ए इनवर्स से पोस्ट मल्टीप्लाइड कर दिया, बस हो गया। देखो ध्यान से थोड़ा सा, ये ए डॉट ए इनवर्स कोई मैट्रिक्स है और उसके इनवर्स को मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आता है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स आता है। तो ये बन गया ए आई माइनस, ये क्या आता है, ये भी आई आता है, तो माइनस का five I and which is equal to minus seven. देखो किसी मैट्रिक्स को आइडेंटिटी मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करते हैं तो वही मैट्रिक्स आ जाता है, ए इनवर्स ही आ जाता है, ठीक है। अब क्या करना है अपने को, ए को आई से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए ही आएगा, माइनस ये five I which is equal to minus seven A inverse. अच्छा ये माइनस सेवन को इधर ला सकते हैं अपन डिवाइड में, ठीक है। चलो तो अब वैल्यू रख, इसको चलो बाद में ले आएंगे। तो माइनस सेवन ए इनवर्स है, ए की वैल्यू रखो क्या है, three one minus one two minus five, I की value one zero zero one which is equal to minus seven A inverse. तो फाइव से मैं अंदर मल्टीप्लाई कर देता हूँ यहीं पे, तो ये हो गया फाइव जीरो जीरो फाइव, ठीक है। क्या आया देखो ध्यान से, इधर लिख देता हूँ ना, क्या आएगा देखो, थ्री माइनस फाइव कौन सा एलिमेंट आएगा, माइनस टू, ये वन माइनस जीरो, ये तो आएगा अपना वन ही आएगा, ठीक है, ओके। फिर माइनस वन माइनस जीरो तो माइनस वन ही आएगा, ठीक है। टू माइनस फाइव कितना, minus three which is equal to minus seven A inverse, ठीक है। तो माइनस सेवन को डिवाइड में भेज दो तो क्या क्या बन गया है, minus one upon seven minus two one minus one three which is equal to A inverse. तो अपना आ गया ना ए इनवर्स। देखो ध्यान से शॉर्ट में किया क्या है, ये इक्वेशन दे रखी थी, post multiplied with A inverse कर दिया। इससे फ़ायदा क्या होगा कि ये जो आई वाला है वो अपना ए इनवर्स में बन जाएगा, ठीक है। यहाँ ए डॉट ए लिखेंगे ए इनवर्स, तो ये आई बनेगा, आई बन के फिर आई आइडेंटिटी मैट्रिक्स किसी मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई होगा तो ए ही बच जाएगा यहाँ पे, ठीक है। यहाँ तो फाइव आई बन जाएगा और यहाँ पे अपना ए इनवर्स बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अपना वैल्यू रख देंगे ए की आई की और इसको सोल्व कर देंगे, माइनस सेवन को डिवाइड में भेज देंगे और अपना ए इनवर्स की वैल्यू आ जाएगी, ओके।
Question number fourteen solve करते हैं। क्वेश्चन है फॉर ए मैट्रिक्स ए, ये मैट्रिक्स ए गिवन है, find the numbers A and B, A और बी की वैल्यू फाइंड करनी है such that A square plus A A plus B into I which is equal to zero. ठीक है, ये इक्वेशन गिवन है अपने को, मैट्रिक्स ए गिवन है, ए और बी की वैल्यू निकालनी है। ठीक है, तो कैसे करेंगे, सिंपल सी बात है, पहले अपन ए स्क्वायर निकालना पड़ेगा। ठीक है, तो ए स्क्वायर कैसे आएगा, ए मल्टीप्लाइड विद ए। ठीक है, तो ए को मल्टीप्लाई कर दो ए से ही, तो थ्री टू वन वन आया, और यहाँ पे भी क्या आया, थ्री टू वन वन। चलो कर दो multiply, first row first column है ना, थ्री थ्री जा nine plus two, nine plus two. ठीक है, फर्स्ट रो सेकंड कॉलम, तो थ्री टू जा six plus two, first second row first column, three one जा थ्री प्लस वन, तो टू प्लस वन क्या आ गया, nine two eleven, six two eight, three one four और ये थ्री। ठीक है, तो अपना ए स्क्वायर की वैल्यू आ गई। Let's put the value of a square and a in the given equation. ठीक है, ये इक्वेशन दे रखी है अपने को। ठीक है, इसमें वैल्यू पुट करते हैं। इक्वेशन अपनी a square plus small a into a plus b into I which is equal to zero. A square की वैल्यू रख दो eleven eight four three plus a into a की वैल्यू गिवन है वो रख दो थ्री टू वन वन। ठीक है, plus b into I, identity matrix लेंगे, कितने कौन से ऑर्डर का लेंगे, टू बाई टू का ही लेंगे। ठीक है, क्योंकि बाकी ये जो ए है और ए स्क्वायर है वो भी टू बाई टू के हैं, और ये जो ओ है वो एक्चुअल में जीरो मैट्रिक्स है ऐसे। ठीक है, चलो तो अब सोल्व कर लेते हैं फिर। तो ये आया इलेवन, ये तो सेम है अभी तक, तो क्या करेंगे, ए को अंदर मल्टीप्लाई करो, three a two a a and a, इस बी को अंदर मल्टीप्लाई कर दो तो क्या आया, बी वन जा b zero zero b and which is equal to zero matrix. ठीक है, अब क्या करना है अपने को, इन तीनों को ऐड करना है, लेफ्ट हैंड साइड में ऐड कर दो। ठीक है, तो चलो तो इसको मैं लिख देता हूँ कहाँ पे, यहाँ पे लिख देता हूँ। ठीक है, चलो तो क्या आएगा, eleven plus three a plus b, है ना, eleven plus three a plus b. ठीक है, फिर eight plus two a plus zero, तो एट प्लस टू ए आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, फिर four plus a plus zero means four plus a ही आ गया, ठीक है। फिर क्या, three plus a plus b, three plus a plus b which is equal to zero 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 zero. यहाँ तक कंप्लीट हो चुका है। अपने को ए और बी की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। ध्यान से देखो, ए की वैल्यू अपन निकाल सकते हैं। अब यहाँ चार इक्वेशन बन जाएगी, ठीक है। क्या होंगे कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स, क्या होंगे, इक्वल होंगे कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स। तो कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को इक्वल रख देते हैं, बीच का स्टेप मैं हटा देता हूँ, ठीक है। चलो, तो मतलब एक तो इक्वेशन ये बनेगी equal to zero, eleven plus three a plus b is equal to zero, एक ये बनेगी eight plus two a is equal to zero, एक ये बनेगी four plus a is equal to zero, और एक बनेगी three plus a plus b is equal to zero. लिख देना यहाँ पे corresponding elements will be equal because the given matrix are equal, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ से अपन डायरेक्ट ए की वैल्यू निकाल सकते हैं। देखो फोर को इस साइड में ट्रांसफर करेंगे तो क्या आ जाएगा, a is equal to minus four, तो ए की वैल्यू तो आ गई अपनी माइनस फोर, ठीक है। अब बात आती है बी की वैल्यू, तो बी की वैल्यू कैसे निकालें, या तो इस इक्वेशन से या फिर इस इक्वेशन से। तो मैं क्या कर रहा हूँ, इस इक्वेशन से निकाल लेता हूँ, इससे थोड़ा ईजिली लग रहा है, है ना। तो यहाँ से क्या आएगा, थ्री प्लस ए उधर जाएगा तो माइनस थ्री माइनस ए, ठीक है। तो b is equal to minus three minus और माइनस फोर आएगा, ए की वैल्यू माइनस फोर रखी तो ये क्या होगा, प्लस का, b is equal to minus three plus four which is equal to one, ठीक है। शॉर्ट में देखो एक बार किया क्या है अभी तक, ये ए गिवन था, अपन ने ए स्क्वायर निकाला, ए स्क्वायर की वैल्यू, ए की वैल्यू और आइडेंटिटी मैट्रिक्स की वैल्यू इसमें पुट कर दी थी, ठीक है। पुट करने के बाद अपना ये बने थे, ये बनने के बाद अपन ने इसको सोल्व कर दिया, ठीक है। सोल्व कर दिया तो लेफ्ट हैंड साइड में मैट्रिक्स आ गया, राइट हैंड साइड में जीरो मैट्रिक्स आई, तो कोरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को इक्वल रख के अपनी फोर इक्वेशन बन गई। फोर इक्वेशन में से पहले इस इक्वेशन का यूज करके ए की वैल्यू निकाल ली, फिर इसका यूज करके बी की वैल्यू निकाल ली, बस that's all. Question number fifteen solve करते हैं। क्वेश्चन है for the matrix A, matrix given है, अपने को शो करना है a cube minus six a square plus five a minus plus five a plus eleven i is equal to zero, ये अपने को शो करना है। हैंस फाइंड ए इनवर्स, ठीक है। ए इनवर्स की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। ओके चलो, तो पहले अपने को क्या फाइंड करना पड़ेगा, ए स्क्वायर की वैल्यू और ए क्यूब की वैल्यू। ए स्क्वायर की वैल्यू फाइंड करने के लिए अपने को क्या करना पड़ेगा, ए मल्टीप्लाइड विद ए करना पड़ेगा, ठीक है। तो ए को ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो लिख लेते हैं one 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 two minus three two minus one three, ठीक है। दोबारा से one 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 two minus three and two minus one three. चलो ए स्क्वायर की वैल्यू, ठीक है, फाइंड करते हैं।
चलो तो देखो ध्यान से क्या आएगा, one plus one plus two, one plus one plus two कितना आएगा, फोर, ठीक है। चलो लिख देता हूँ थोड़ा डिटेल में, वन वन टू, तो one plus one plus two, ठीक है। फिर आया one two minus one, one plus two minus one, ठीक है। फिर आया one minus three plus three, one minus three plus three, ठीक है। फिर आगे देखो one two minus six, one plus two minus six, ठीक है। फिर सेकेंड कॉलम से करेंगे तो one four plus three, one four और थ्री, ठीक है। फिर क्या आया one minus six minus nine, one minus six minus nine, ठीक है। फिर क्या आया, थर्ड रो से करेंगे अब, two minus one plus six, two minus one plus six, ठीक है। फिर आएगा two minus two minus three, two minus two minus three, ठीक है। फिर आएगा two plus three plus nine, two plus three plus nine, ठीक है। चलो ऐड सेपरेट कर लेते हैं यहीं पे, तो टू थ्री फोर कितना आया, फोर, ये माइनस वन प्लस वन हो गया कैंसिल, ये माइनस थ्री प्लस थ्री हो गया कैंसिल, ठीक है। ये प्लस थ्री और माइनस का सिक्स है तो बचा माइनस थ्री, ठीक है। फोर फाइव और थ्री एट, ठीक है। नाइन सिक्स फिफ्टीन हो गया माइनस का और प्लस का वन है तो माइनस का फोर्टीन बचा, ठीक है। Six two eight minus one करेंगे तो सेवन, और ये प्लस टू का माइनस टू कैंसिल हो गया, नाइन थ्री ट्वेल्व और टू फोर्टीन, ये अपना आ गया ए स्क्वायर की वैल्यू, ठीक है। चलो ए क्यूब की वैल्यू निकालते हैं। ए क्यूब की वैल्यू निकालने के लिए अपने क्या करना पड़ेगा, A square multiply with A, उल्टा भी कर सकते हैं, ए मल्टीप्लाई ए स्क्वायर दोनों सेम आएंगे, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अपना ए स्क्वायर है फोर टू वन, ठीक है, ये प्लस का टू है ना, देख लो एक बार चेक कर लो, वन प्लस टू और माइनस वन, हाँ प्लस का टू आएगा, ठीक है। फोर टू वन, फिर है minus three eight minus fourteen seven minus three fourteen, ठीक है। मल्टीप्लाई करना है ए से, ए है अपना one one one, one two minus three और टू माइनस वन थ्री। चलो कर देते हैं मल्टीप्लाई, तो क्या आया four two two, four plus two plus two, ठीक है। फिर क्या आएगा four four minus one, four plus four minus one, फिर आएगा four minus six plus three, four minus six plus three. उसके बाद सेकंड रो से करेंगे फिर माइनस थ्री प्लस एट और minus twenty eight, minus three plus eight minus का ट्वेंटी एट, ठीक है। फिर आया minus three plus sixteen plus fourteen, minus three plus sixteen plus fourteen, आगे करें, minus three minus twenty four और माइनस का फोर्टी टू, माइनस थ्री फिर माइनस का ट्वेंटी फोर माइनस का फोर्टी टू, माइनस का ट्वेंटी फोर माइनस का फोर्टी टू, ठीक है। फिर आगे करते हैं तो क्या आएगा, थर्ड रो से करेंगे seven minus three plus twenty eight, ठीक है। फिर करते हैं seven minus six minus fourteen, ठीक है। फिर आगे करते हैं seven plus nine plus forty two, seven plus nine plus forty two, ठीक है। चलो सोल्व कर लेते हैं। Four two six two eight, four four eight minus one seven, four three seven minus six one, ठीक है। अब देखो minus twenty eight plus eight करेंगे, माइनस का ट्वेंटी और फिर माइनस का three minus twenty three, sixteen और फोर्टीन दोनों प्लस के हैं, ऐड हो जाएंगे, कितना आएगा थर्टी, थर्टी माइनस थ्री किया तो ट्वेंटी सेवन, ये तीनों माइनस के हैं, तीनों ऐड हो जाएंगे तो कितना आएगा two four six three nine, तो आ जाएगा सिक्सटी नाइन, माइनस का सिक्सटी नाइन। फिर आगे देखते हैं ट्वेंटी, अच्छा सेवन माइनस थ्री किया तो फोर, फोर में ऐड कर देंगे ट्वेंटी एट, तो कितना आएगा थर्टी टू, ठीक है। ये सेवन माइनस सिक्स किया तो वन और वन माइनस फोर्टीन फिर माइनस का थर्टीन, ठीक है। फिर फोर्टी टू और नाइन कितना होगा फिफ्टी वन, फिफ्टी वन और सेवन फिफ्टी एट, तो ये आ गई अपनी ए क्यूब की वैल्यू, ठीक है। लेफ्ट हैंड साइड ले लेते हैं इक्वेशन की, जिससे कि अपन वो शो कर सकें कि इक्वल टू अपना a cube minus six a square plus five a plus eleven i और इक्वल टू में अपना जीरो मैट्रिक्स आ जाए, ठीक है। चलो तो वैल्यू पुट कर देते हैं। ए क्यूब की वैल्यू ये आई अपनी eight seven one minus twenty three twenty seven minus sixty nine thirty two minus thirteen और फिफ्टी एट, ठीक है। Minus six into a square, a square की वैल्यू ये रही अपनी four two one minus three eight minus fourteen, फिर है सेवन माइनस थ्री फोर्टीन, ठीक है। फिर प्लस फाइव ए है तो ए की वैल्यू अपनी है ही one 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 two minus three and two minus one three, ठीक है। प्लस इलेवन आई है, ठीक है। तो आई की वैल्यू क्या होगी one zero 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 one zero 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 one, ये हो गई अपनी आई की वैल्यू। बस अपने को क्या करना है, अब इसको सोल्व करना है, ठीक है। वो तो ऊपर के ए स्क्वायर और ए क्यूब की वैल्यू जो फाइंड की है वो अपन हटा देते हैं, ठीक है।
ओके, थोड़ा सा जल्दी करने के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, सिक्स को अंदर यहीं पे मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, फाइव को भी यहीं कर रहा हूँ। तुम क्या करोगे, नेक्स्ट लाइन में लिखोगे मल्टीप्लाई करके, ठीक है। तो मैं कर रहा हूँ, देखो सिक्स को अंदर मल्टीप्लाई, तो सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, सिक्स टू जा ट्वेल्व और सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स थ्री जा एटीन, सिक्स एट जा फोर्टी एट और फोर्टीन सिक्स जा एटी फोर और सिक्स सेवन जा फोर्टी टू और सिक्स थ्री जा एटीन और सिक्स को फोर्टीन से करेंगे तो एटी फोर, ठीक है। फाइव को कर देते हैं अंदर, तो क्या आया, फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन और फाइव टू जा टेन, फाइव वन जा फाइव और फाइव थ्री जा फिफ्टीन। इलेवन को अंदर करेंगे तो इलेवन, इलेवन और इलेवन आ जाएंगे, बाकी सारे सेम आ जाएंगे, ठीक है। अब चारों को अपने को एड सब्ट्रैक्ट करना है जो भी हो रहा है, ठीक है। देखो ध्यान से क्या आएगा, एट, इनका सभी का साइन चेंज होगा क्योंकि बाहर क्या है, माइनस है, इसको सब्ट्रैक्ट करना है, ठीक है। तो माइनस का ट्वेंटी फोर प्लस का फाइव प्लस इलेवन, ठीक है। सेकंड में seven minus twelve plus five plus zero, third में one minus six plus five plus zero, क्या है, one minus six plus five plus zero, ठीक है। फिर नेक्स्ट माइनस ट्वेंटी थ्री और ये हो जाएगा प्लस का एटीन, ठीक है, ये प्लस का फाइव और प्लस जीरो, ठीक है। Twenty seven minus forty eight plus ten plus eleven, twenty seven minus forty eight plus ten और प्लस इलेवन, ठीक है। Minus sixty nine plus eighty four minus fifteen और प्लस जीरो, ठीक है। लास्ट वाले thirty two minus forty two plus ten और प्लस जीरो, ठीक है। माइनस थर्टीन प्लस का एटीन, साइन चेंज होगा ना, minus five and plus zero. फिर है fifty eight minus eighty four और प्लस फिफ्टीन और प्लस इलेवन, ठीक है। तो ये एलिमेंट आ चुके हैं अपने, ठीक है। अब देखो ध्यान से, इलेवन और five sixteen, sixteen eight twenty four, plus का ट्वेंटी फोर माइनस का ट्वेंटी फोर जीरो हो गया, ठीक है। सेवन फाइव ट्वेल्व प्लस का ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व जीरो हो गया, फाइव वन सिक्स और ये माइनस सिक्स जीरो हो गया, ठीक है। एटीन और five twenty three minus twenty three है, जीरो हो गया। ट्वेंटी सेवन और टेन कितना हो गया, थर्टी सेवन और इलेवन फोर्टी एट, माइनस का फोर्टी एट है, जीरो हो गया। तो फिफ्टीन माइनस का फिफ्टीन और माइनस सिक्सटी नाइन कितना होगा, माइनस का एटी फोर और ये प्लस का एटी फोर है, जीरो हो गया। ऐसे करके ये सारे हो जाएंगे जीरो।
ठीक है, क्या हो जाएंगे जीरो। देखो हो रहेगा six eight fourteen four one carry two और सेवन एट एटी फोर हो रहा है, ठीक है, जीरो। तो ये अपना आ गया जीरो मैट्रिक्स, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट सोल्व हो चुका है, जो कि है अपना कि अपने को ये प्रूफ करना था कि a cube minus six a square plus five a plus eleven i is equal to zero है। तो अपन ने ए क्यूब की वैल्यू फाइंड की, ए स्क्वायर की वैल्यू फाइंड की, ए की वैल्यू तो है ही और इसमें पुट कर दी और सोल्व कर दिया, ठीक है। तो अपना जीरो मैट्रिक्स आ चुका है, ठीक है। तो इसी का सेकंड पार्ट सोल्व करने के लिए थोड़ा पॉज करो वीडियो को, मैं तब तक रब कर देता हूँ बोर्ड को। आगे ए इनवर्स निकालना है अपने को, तो ए इनवर्स निकालने के लिए अपने को उसी इक्वेशन का यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। और इक्वेशन क्या है, a cube minus six a square plus five a plus eleven i is equal to zero, O matrix है ना। ओके, अब देखो ध्यान से, ये जो ए क्यूब है इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, a multiply a multiply a लिख सकता हूँ, ठीक है। अच्छा, माइनस सिक्स ए स्क्वायर है, ए मल्टीप्लाई ए लिख सकता हूँ, प्लस फाइव ए है। अच्छा, ये इलेवन आई को मैं इस साइड ट्रांसफर कर देता हूँ, ठीक है, तो माइनस का हो गया। अब क्या कर सकते हैं अपन, पोस्ट मल्टीप्लाई कर देते हैं, post multiplying with A inverse, A inverse से पोस्ट मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। देखो फायदा क्या होगा ए इनवर्स से मल्टीप्लाई करने से। अच्छा, ये था अपना a multiply a multiply a, इसको पोस्ट मल्टीप्लाई कर दिया, पोस्ट मतलब बाद में, ठीक है, तो बाद में मल्टीप्लाई कर दिया ए इनवर्स से, और सिक्स ए इंटू ए था, ए इनवर्स से पोस्ट मल्टीप्लाई कर दिया, प्लस फाइव ए था, उसको ए इनवर्स से मल्टीप्लाई और कर दिया, is equal to minus eleven i था, उसको ए इनवर्स से पोस्ट मल्टीप्लाई और कर दिया, ठीक है। अब कोई भी मैट्रिक्स है उसको उसके इनवर्स से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आ जाता है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स, और ये ए मल्टीप्लाई ए क्या आएगा, a square into i minus six a, ये क्या बन जाएगा आई प्लस फाइव, ये क्या बन जाएगा identity matrix which is equal to minus eleven, ये दोनों मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा ए इनवर्स, ठीक है। अब देखो ए स्क्वायर को मल्टीप्लाई करते हैं आई से तो ए स्क्वायर ही आता है, माइनस सिक्स ए को मल्टीप्लाई करेंगे किसी भी आइडेंटिटी मैट्रिक्स से तो ए ही आएगा, वो सेम मैट्रिक्स आएगा, ठीक है, plus five i is equal to minus eleven A inverse. चलो वैल्यू रख देते हैं ए स्क्वायर की वैल्यू जो कि है अपनी वो, ठीक है, क्या है four two one minus three eight minus fourteen and seven minus three fourteen, ठीक है, माइनस सिक्स इंटू ए, ए की वैल्यू तो है ही अपने पास one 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 two minus three and two minus one three, ठीक है, plus five into i, i की वैल्यू क्या है, आई तो अपना थ्री बाई थ्री का आइडेंटिटी मैट्रिक्स होगा, ठीक है, वो होगा अपना ये, ठीक है। चलो तो and which is equal to minus eleven A inverse. क्या करना है अपने को, सिक्स को अंदर मल्टीप्लाई करना है तो मैं मल्टीप्लाई कर देता हूँ, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स वन जा सिक्स एंड सिक्स वन जा सिक्स, ये नेक्स्ट स्टेप में लिखना है तुमको, और सिक्स थ्री जा एटीन सिक्स टू जा ट्वेल्व, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स थ्री जा एटीन। सेम यहाँ फाइव से मल्टीप्लाई कर देना है अंदर, तो फाइव फाइव एंड फाइव, बस। तो चलो लेफ्ट हैंड साइड में एड सब्ट्रैक्ट करते हैं अपना, ठीक है। तो एड सब्ट्रैक्ट करते हैं तो देखो क्या है, फोर, ये माइनस होंगे, ठीक है। तो क्या होगा, four minus six plus five बनेगा, four minus six plus five, देखो five four nine minus six किया तो थ्री आ गया, ठीक है। फिर आ रहा है two minus six plus zero, मतलब टू माइनस सिक्स कितना हो गया, माइनस फोर। फिर आ रहा है अपना वन माइनस सिक्स, वो तो जीरो है, ठीक है। वन माइनस सिक्स कितना, माइनस फाइव, ठीक है, ओके। फिर है माइनस थ्री और ये क्या, माइनस सिक्स और plus zero, minus three minus six कितना होगा, माइनस नाइन, ठीक है। फिर एट, ये माइनस ट्वेल्व हो जाएगा और plus five, eight minus twelve plus five, eight five thirteen minus twelve करेंगे तो वन आएगा, ठीक है। माइनस फोर्टीन और ये किसका होगा, प्लस का हो जाएगा, ठीक है, किसका हो जाएगा, प्लस का। तो ये है माइनस का फोर्टीन, ये प्लस का एटीन हो जाएगा क्योंकि बाहर माइनस का साइन है, और प्लस जीरो कितना बच जाएगा, फोर बच जाएगा। फिर आगे देखो सेवन माइनस ट्वेल्व और ये तो जीरो है, तो सेवन माइनस ट्वेल्व कितना आएगा, माइनस का फाइव, ये माइनस थ्री प्लस का सिक्स हो जाएगा, माइनस थ्री प्लस सिक्स कितना होगा, थ्री, ये होगा फोर्टीन, है ना, फोर्टीन, ये माइनस का एटीन और प्लस का फाइव, तो ये फोर्टीन फाइव नाइनटीन और माइनस एटीन करेंगे तो one, which is equal to minus eleven A inverse है, ठीक है। ए इनवर्स की वैल्यू निकालने के लिए माइनस इलेवन को इधर भेज देंगे डिवाइड में, ठीक है। तो क्या आएगा, माइनस का वन अपॉन इलेवन, और ये मैट्रिक्स है जो कि ये अपना आ जाएगा ए इनवर्स, ओके। एक बार देख लो शॉर्ट में क्या किया है, ये इक्वेशन की वन थी, post multiply by A inverse कर दिया जिससे एक नई इक्वेशन बन गई, ठीक है। तो उसमें वैल्यू ए स्क्वायर की, ए की और आई की वैल्यू पुट कर देंगे, सोल्व कर देंगे, ए इनवर्स की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है, okay. Question number sixteen solve करते हैं, बिल्कुल सेम एज it is है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की तरह ही, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं, देखो ध्यान से, क्वेश्चन सेम है, ए गिवन है अपने को, इस इक्वेशन को पहले वेरीफाई करना है, फिर अपने को ए इनवर्स निकालना है। तो इस इक्वेशन को वेरीफाई करने के लिए अपने को लेफ्ट हैंड साइड लेनी पड़ेगी जिसमें ए क्यूब आ रहा है, ए स्क्वायर आ रहा है। तो ए क्यूब और ए स्क्वायर की वैल्यू तो है नहीं अपने पास, तो पहले ए क्यूब और ए स्क्वायर की वैल्यू निकालेंगे। तो ए स्क्वायर की वैल्यू निकालने के लिए ए को ए से ही मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। चलो तो कर देते हैं मल्टीप्लाई। तो ये आ गया two minus one one minus one two minus one one minus one two, ठीक है। मल्टीप्लाई करना है ए से ही, two minus one one minus one two minus one one minus one two. तो थोड़ा स्पीड में कर सकता हूँ इस बार क्योंकि फिफ्टीन वाला सेम क्वेश्चन है, ठीक है।
तो मल्टीप्लाई करेंगे फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम से, तो फोर वन वन, ठीक है, four plus one plus one, ठीक है। फिर सेकंड कॉलम से करेंगे तो minus two minus two minus one, minus two minus two minus one, ठीक है, two one two, two plus one plus two, ठीक है। चलो तो सेकंड रो को करते हैं, minus two minus two minus one, minus two minus two minus one, ठीक है। तो फिर one two four one, one four one, okay. फिर minus one minus two minus two, ठीक है, minus one minus two minus sorry minus two, है ना, ओके। फिर थर्ड रो को करते हैं, two one two, two plus one plus two, ठीक है। अच्छा, फिर minus one minus two minus two, minus one minus two minus two, ठीक है। अच्छा, फिर करते हैं अपन वन प्लस वन और four, one plus one plus four, ठीक है। अच्छा, तो स्पेस की वजह से मैं वहीं पे हटा देता हूँ इनको, ठीक है, ऐड कर देता हूँ। तो ये फोर और टू आया सिक्स, ये माइनस का फाइव हो जाएगा, ये टू टू फोर और वन फाइव हो गया, ये माइनस का फाइव हो जाएगा, ये फोर और two six, minus two minus two minus one कितना होगा, माइनस फाइव, ये फाइव हो ही जाएगा, ये माइनस फाइव हो ही जाएगा, और इनको ऐड करेंगे तो सिक्स हो ही जाएगा। तो ये अपनी आ गई ए स्क्वायर की वैल्यू, ठीक है। तो ए स्क्वायर की वैल्यू आ चुकी है, अपने को ए क्यूब की वैल्यू और चाहिए, ए क्यूब की वैल्यू निकाल सकते हैं अपन A square multiplied with A, ठीक है। चाहे ए मल्टीप्लाई ए स्क्वायर कर लो तो भी सेम रिजल्ट आएगा, ठीक है। तो ए स्क्वायर की वैल्यू है six minus five five minus five six minus five five minus five six, multiply करना है ए से। ए है अपना two minus one one minus one two minus one one minus one two. चलो कर दो मल्टीप्लाई, चलो तो देखते हैं फिर, है ना, कितना आएगा ट्वेल्व, है ना। फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम से करेंगे तो twelve plus five plus five, twelve plus five plus five, ठीक है। सेकेंड रो से करेंगे माइनस सिक्स माइनस टेन और minus five, minus six minus ten minus five, okay. फिर थर्ड रो से थर्ड कॉलम से करते हैं तो six plus five plus ten, तो ये आया six plus five plus ten. चलो फिर आगे देखते हैं, तो सेकंड रो को करते हैं, minus ten minus six minus five, minus ten minus six minus five, five twelve और five, five plus twelve plus five, ठीक है। फिर minus five minus six minus ten, minus five minus six minus ten. फिर थर्ड रो को करते हैं तीनों कॉलम से, है ना, तो ten five six, ten plus five plus six, ठीक है। फिर minus five minus ten minus six, minus five minus ten minus six. फिर करते हैं five plus five plus twelve. चलो तो देखो ध्यान से, ट्वेल्व ये फाइव फाइव टेन हो गया, ट्वेल्व और टेन ट्वेंटी टू हो गया, ठीक है। तो ये सिक्स फाइव इलेवन और टेन ट्वेंटी वन माइनस का, तीनों माइनस के नंबर है, ऐड हो जाएंगे, ठीक है। ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी वन, ये कितना हो जाएगा माइनस ट्वेंटी वन, ये कितना होगा वही ट्वेंटी टू, ये कितना होगा माइनस ट्वेंटी वन, ये कितना होगा ट्वेंटी वन, ये कितना होगा माइनस का ट्वेंटी वन, और ये कितना होगा ट्वेंटी टू। तो ये आ गई अपनी ए क्यूब की वैल्यू, ठीक है। बस अब अपने को क्या करना है, लेफ्ट हैंड साइड उठा लेनी है, ठीक है। लेफ्ट हैंड साइड अपनी a cube minus six a square plus nine a minus four i which is equal to zero. चलो वैल्यू रखो, ए क्यूब की वैल्यू, ए क्यूब की वैल्यू अपनी निकाली है twenty two minus twenty one, twenty one minus twenty one, twenty two minus twenty one, twenty one minus twenty one, twenty two minus six a square, a square की वैल्यू हो रही six minus five five minus five six minus five five minus five six, ठीक है, plus nine a plus nine into a की वैल्यू ये रही अपनी two minus one one minus one two minus one फिर वन माइनस वन टू, ये हो गई अपनी ए की वैल्यू, ठीक है। फिर माइनस फोर आई है तो minus four into i, three by three का लेंगे तो one zero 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 one zero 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 one, ठीक है। ओके, अब मैं ये ऊपर का हटा देता हूँ, ए स्क्वायर की वैल्यू जो फाइंड की और ए क्यूब की जो वैल्यू फाइंड की अपन ने वो मैं हटा देता हूँ, ठीक है। चलो तो अब इसको अपने को सोल्व करना है बस, ठीक है। तो ये है अपना twenty two minus twenty one twenty one minus twenty one twenty two और ये minus twenty one twenty one minus twenty one twenty two, ठीक है। सिक्स से अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं तो thirty six minus thirty thirty minus thirty thirty six minus thirty, ठीक है। सिक्स से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ और कुछ भी नहीं है, और ये हो गया थर्टी सिक्स, ठीक है। प्लस नाइन ए है, नाइन से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, eighteen minus nine nine minus nine eighteen minus nine, ठीक है। तो ये आया नाइन माइनस नाइन और एटीन, माइनस फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो four zero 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 four zero और जीरो जीरो फोर, ठीक है। मैं सबको एक साथ सोल्व कर रहा हूँ, ठीक है। वैसे तुम क्या कर सकते हो, इन दोनों को माइनस कर लो पहले, इन दोनों को माइनस कर लो फिर ऐड कर देना, ठीक है। ऐसे भी कर सकते हो। मैं डायरेक्ट पूरा एक साथ ही कर रहा हूँ, बस मैं एक चीज़ का ध्यान रख रहा हूँ कि इस मैट्रिक्स के आगे माइनस का साइन है तो इन सभी का मैं साइन चेंज करके लिखूंगा इस माइनस की वजह से, और इन सब का भी साइन चेंज करके लिखूंगा, ठीक है। चलो तो देखो क्या आया, twenty two minus thirty six plus eighteen और minus four, plus eighteen minus four, ऐसे ही लिखना है, ठीक है। तो माइनस ट्वेंटी वन ये प्लस का थर्टी हो जाएगा, माइनस नाइन और वो तो जीरो है ही, ठीक है। माइनस जीरो लिखो प्लस जीरो लिखो कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। थर्ड वाला element twenty one minus thirty हो जाएगा, प्लस का नाइन है और वो जीरो, ठीक है। इसकी बात करते हैं तो माइनस ट्वेंटी वन ये प्लस का थर्टी हो जाएगा, ठीक है, वो माइनस का नाइन है ही और माइनस जीरो, ठीक है। फिर ट्वेंटी टू माइनस का हो जाएगा प्लस एटीन और वो माइनस का फोर हो जाएगा, ठीक है। फिर माइनस ट्वेंटी वन प्लस का हो जाएगा थर्टी, माइनस का नाइन और माइनस जीरो, ठीक है। उसके बाद twenty one minus thirty plus nine और माइनस जीरो, ठीक है। फिर माइनस ट्वेंटी वन प्लस का हो जाएगा थर्टी, माइनस का नाइन और माइनस जीरो, ठीक है। फिर ट्वेंटी टू माइनस का थर्टी सिक्स फिर माइन प्लस का एटीन और ये माइनस का फोर, बस, ठीक है। अब सुनो ध्यान से, अब क्या कर सकते हैं अपन, देखो ध्यान से, प्लस का कितना हो चुका है टोटल, एटीन और ट्वेंटी टू दोनों प्लस के हैं, कितना हो गया फोर्टी, और माइनस का भी फोर्टी है, क्या बन जाएगा यहाँ पे जीरो। ये नेक्स्ट लाइन में लिख देना, ठीक है, मैं यहीं पे लिख रहा हूँ जीरो, ठीक है। तो माइनस का ट्वेंटी वन और माइनस का नाइन, माइनस थर्टी और प्लस का थर्टी है जीरो, ठीक है। ट्वेंटी वन और नाइन थर्टी और माइनस का थर्टी है जीरो। फिर ये है माइनस का ट्वेंटी वन माइनस नाइन, वही माइनस का थर्टी बना, प्लस का थर्टी है जीरो। ट्वेंटी टू और एटीन कितना है अपना फोर्टी, और ये भी माइनस का भी टोटल कितना है फोर्टी, जीरो, ठीक है। ऐसे ही ये भी जीरो बन जाएगा, ये भी जीरो बन जाएगा, ये भी जीरो बन जाएगा और ये भी जीरो बन जाएगा। अपना आ चुका है ओ, जीरो मैट्रिक्स आ चुका है, ठीक है। अपने को यही प्रूफ करना था कि ये इक्वल टू है ओ, ठीक है। अब अपना फर्स्ट पार्ट हो चुका है इसका, अपने को ए इनवर्स की वैल्यू और फाइंड करनी है, ठीक है। तो ए इनवर्स की वैल्यू फाइंड करते हैं, पहले मैं इसको रब कर देता हूँ, ठीक है। Oh my god, I think six minus five, ये स्क्वायर की वैल्यू अपने काम आएगी, ठीक है, तो इसलिए ये बाद में कर रब कर देंगे। चलो तो अब बात करते हैं इसी इक्वेशन से ही निकालना है अपने को, है ना। ए स्क्वायर जो ए इनवर्स है वो इसी इक्वेशन का यूज करके फाइंड करना है, ठीक है। अच्छा, तो क्या करेंगे, फोर आई को इस साइड में ट्रांसफर कर देंगे तो प्लस का हो जाएगा, which is equal to four i. इन तीनों की वैल्यू रख देते हैं, ए क्यूब सॉरी हाँ, अभी क्या करेंगे, post multiply by A inverse, तभी तो अपना ए इनवर्स आएगा। Post multiplying by A inverse, ठीक है, ए इनवर्स से पोस्ट मल्टीप्लाई करो। चलो तो इसको क्या लिखेंगे, A multiply A multiply A और लास्ट में A inverse, minus six A multiply A multiply और लास्ट में A inverse, nine A multiplied with A inverse और four I multiplied with A inverse. तो सभी में पोस्ट मल्टीप्लाई कर दिया ए इनवर्स से, ठीक है। तो ये क्या बनेगा आई, ये तो ए स्क्वायर है ही और वो अपना बन गया आई माइनस सिक्स, ये तो ए तो है ही और ये क्या बन गया आई, है ना। कोई भी मैट्रिक्स है उसके इनवर्स से मल्टीप्लाई करते हैं तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स बनता है जो अपन लिख रहे हैं, ठीक है। प्लस नाइन ये क्या बन जाएगा I which is equal to four. किसी भी मैट्रिक्स को अगर आइडेंटिटी मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करते हैं तो सेम आता है, वही मैट्रिक्स आ जाता है, ठीक है। ए इनवर्स आ गया।
इसके बाद ए स्क्वायर को आई से मल्टीप्लाई, आइडेंटिटी मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे ए स्क्वायर ही आएगा, माइनस सिक्स ए को आइडेंटिटी मैट्रिक्स से करेंगे तो ए आ जाएगा, ठीक है, और nine I which is equal to four A inverse. तो यहाँ तक अपना काम हो चुका है, ठीक है। अब अपने को बस वैल्यू पुट करनी है, ठीक है। तो ए स्क्वायर की वैल्यू क्या है अपन ने निकाल रखी है, ये आ रही है अपनी six minus five five minus five six minus five five minus five six, ठीक है। बाकी वैल्यू है अपने पास तो मैं इसको हटा देता हूँ, ठीक है। चलो तो फिर माइनस सिक्स इंटू ए की वैल्यू, ए की वैल्यू क्या है ये two minus one one minus one two minus one and one minus one two plus nine I है, plus nine identity matrix three by three का लेंगे one zero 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 one zero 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 one and which is equal to four multiplied with A inverse, ठीक है। थोड़ा सा लेजी हूँ मैं लिखने में तो ये पूरा स्टेप दोबारा ना लिखूँ, इसके लिए मैं सिक्स से मल्टीप्लाई यहीं पे कर देता हूँ। सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, सिक्स वन जा सिक्स, ये माइनस सिक्स हो जाएगा, ये ट्वेल्व हो जाएगा, ये माइनस सिक्स हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, माइनस सिक्स और ये ट्वेल्व, ठीक है। नाइन से मल्टीप्लाई कर देता हूँ आई को, तो यहाँ आएगा नाइन, यहाँ आएगा नाइन और यहाँ आएगा नाइन, ठीक है। चलो तो हम्म क्या आएगा अपना, देखो माइनस का साइन है तो इनका साइन चेंज होगा, सिक्स माइनस ट्वेल्व और प्लस नाइन, ठीक है। माइनस का फाइव, ये प्लस का सिक्स हो जाएगा और प्लस जीरो, ठीक है। फाइव, ये माइनस का सिक्स हो जाएगा प्लस जीरो, ठीक है। चलो तो फिर आगे देखते हैं, minus five plus six plus zero, minus five plus six plus zero, six minus twelve, six minus twelve plus nine, ठीक है। माइनस फाइव और प्लस का सिक्स आएगा और प्लस का जीरो आएगा, ठीक है। तो ये आया फाइव माइनस सिक्स, ध्यान रखना साइन चेंज करना है इनका ना, बस यही प्रॉब्लम कर सकते हो तो माइनस सिक्स और प्लस जीरो, ठीक है। माइनस फाइव प्लस का six plus zero, six minus twelve plus nine which is equal to है फोर इंटू ए इनवर्स, ठीक है। चलो अब इसका जो रिजल्ट आता है वो मैं यहाँ लिख देता हूँ, ठीक है। हम्म ये कितना हो गया, सिक्स और nine fifteen, fifteen minus twelve किया तो थ्री आ गया। ये कितना, सिक्स माइनस फाइव वन आ जाएगा, ये फाइव माइनस सिक्स है तो माइनस वन आ जाएगा, ठीक है। और ये सिक्स माइनस फाइव वन, ये nine six fifteen minus twelve three, ये six minus five which is one, ये माइनस वन, ये आ जाएगा वन, और ये nine six fifteen minus twelve is three, और ये इक्वल है फोर इंटू ए इनवर्स के, ठीक है, फोर इंटू ए इनवर्स के इक्वल है। तो ए इनवर्स की वैल्यू निकालनी है तो फोर को डिवाइड में और भेज दो, तो ये जो वैल्यू आई अपनी वो आई है अपनी ए इनवर्स की। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन सोल्व करते हैं। क्वेश्चन है let A be the non singular square matrix of order three by three, then adjoint of A is equal to. देखो ये रिजल्ट मैंने आपको बताया था, इसका आंसर आएगा B which is determinant of A square. देखो एक जब मैंने थ्योरम्स बताई थी इसी चैप्टर की, तो उस टाइम एक रिजल्ट बताया था कि Adjoint ए का डिटर्मिनेंट जो आता है वो आता है determinant A to the power n minus one. यहाँ एन क्या है, ऑर्डर कौन सा है ए का, ठीक है। तो यहाँ ए जो मैट्रिक्स है उसका ऑर्डर थ्री बाई थ्री है, तो यहाँ क्या आ जाएगा three minus one which is A square बन जाएगा, ठीक है। तो डिटर्मिनेंट ए का स्क्वायर अपना आएगा आंसर। अच्छा इसको अगर प्रूफ करना हो या फिर वैसे सोल्व करना हो तो कैसे करेंगे, देखो adjoint of A into A है, ये होता है determinant of A into I, theorem first थी है ना, उसी टाइम भी रिजल्ट भी मैंने प्रूफ करके बताया, ठीक है। अब दोबारा से देख लो एक बार। अच्छा जो अपना ए है वो थ्री बाई थ्री का मैट्रिक्स है यहाँ पे, ठीक है, क्वेश्चन में दिया है ऑलरेडी, ऑर्डर क्या है थ्री बाई थ्री। चलो तो सोल्व कर लेते हैं। ये अपना आया adjoint of A into A which is equal to determinant of A है और आई अपना क्या है थ्री बाई थ्री का ही होगा ये भी मैट्रिक्स। जब ए थ्री बाई थ्री का है तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स भी थ्री बाई थ्री का ही लेंगे, ठीक है। डिटर्मिनेंट ए को अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आएगा adjoint of A into A which is equal to determinant A zero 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 determinant A zero और zero zero determinant of A, ठीक है। अब दोनों साइड लगा देते हैं अपन डिटर्मिनेंट, ठीक है। तो इस साइड में भी डिटर्मिनेंट लग जाएगा, इस साइड में भी डिटर्मिनेंट, ठीक है। तो क्या बनेगा ये adjoint of A into A का determinant which is equal to determinant of determinant A zero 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 determinant A zero और जीरो जीरो डिटर्मिनेंट ए। अब देखो ध्यान से, कोई दो मैट्रिक्स अगर मल्टीप्लाई हो रहे हैं, उनका पूरे का डिटर्मिनेंट है तो दोनों का अलग अलग डिटर्मिनेंट लिख सकते हैं, ये भी थ्योरम है, ठीक है। तो यहाँ क्या लिखेंगे, Adjoint of ए का determinant into determinant of A which is equal to, अब यहाँ देखो ध्यान से क्या करने की जरूरत है, इस रो में से डिटर्मिनेंट ए कॉमन ले लूँ, इस रो में से भी, इस रो में से भी, तो क्या आया डिटर्मिनेंट ए क्यूब, ठीक है। और कौन सा डिटर्मिनेंट बनेगा, one zero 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 one zero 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 one, ये वाला डिटर्मिनेंट अपना बच जाएगा, ठीक है। तो अपना क्या बचा, Adjoint ऑफ ए का डिटर्मिनेंट इनटू ए का डिटर्मिनेंट और determinant A to the power three, और इसको सोल्व करोगे फर्स्ट रो के अलोंग एक्सपेंड कर देना तो इसका आंसर आएगा वन, और वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो यही रहेगा, ठीक है। तो डिटर्मिनेंट ए इधर जाएगा तो पावर एक कम हो जाएगी, adjoint of A determinant of adjoint of A which is equal to determinant of A square, तो अपना आंसर आएगा बी वाला ऑप्शन अपना सही होगा। Okay, question number eighteen solve करते हैं। तो क्वेश्चन है, if A is an invertible matrix of order two then determinant of A inverse is equal to, तो अपने को निकालना है कि डिटर्मिनेंट ऑफ ए इनवर्स क्या होगा, डिटर्मिनेंट ए होगा या फिर वन अपॉन डिटर्मिनेंट ए होगा या फिर वन होगा या फिर ज़ीरो होगा, ठीक है। तो देखो कई तरीके से कर सकते हैं इस क्वेश्चन को, लेकिन सबसे इजी वाला अपन ऐसे बोल सकते हैं कि ए इंटू ए इनवर्स क्या होता है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स होता है या नहीं होता है, सबको पता है, ठीक है। अच्छा, दोनों साइड अगर मैं डिटर्मिनेंट लगा दूं तो ये क्या बना, ए इंटू ए इनवर्स का determinant which is equal to I का डिटर्मिनेंट। अब एक थ्योरम पढ़ी थी कि कोई दो मैट्रिक्स का प्रोडक्ट का डिटर्मिनेंट है तो this can be written as the product of their respective determinants, है ना। मतलब ए का डिटर्मिनेंट मल्टीप्लाई बी का डिटर्मिनेंट अलग अलग कर सकते हैं। सेम यहाँ सिचुएशन हो सकती है, determinant A into determinant of A inverse which is equal to, अच्छा जो आई होता है, I means identity matrix, उसका डिटर्मिनेंट क्या सोल्व करते हैं तो क्या आता है वन, ठीक है। ओके, फिर आगे देखते हैं तो ये अपना आ गया डिटर्मिनेंट ऑफ ए इनवर्स, यही तो अपने को निकालना है, which is equal to determinant A को डिवाइड में ले जाओ तो one upon determinant of A, मतलब अपना आ चुका है कि determinant of A inverse is equal to one upon determinant of A, तो अपना ऑप्शन आएगा बी वाला, ठीक है। बस अपने को ये ध्यान रखना है कि A into A inverse I होता है, दोनों साइड डिटर्मिनेंट लगा देंगे, इधर ओपन हो जाएगा, डिटर्मिनेंट ए डिवाइड में चला जाएगा। That's all and thanks for watching this video, thank you very much.